हाँ प्रो, मैंने program ऑनर्स नहीं, मुझे मिला नहीं वो, तो मैं बस दिखा रहा था, बस यही चीज है। चलिए अब हम बात करते हैं कॉस्टिंग की। कॉस्टिंग के अंदर सबसे पहले हमें कुछ बातों को समझना होगा, फिर हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे सर cost sheet. हमारा फर्स्ट चैप्टर जो रहने वाला है उस चैप्टर का नाम है सर हमारा क्या, हालांकि इस चैप्टर को हम सिंपली बोलेंगे cost sheet. और cost sheet को अगर हम पढ़ते हैं आगे और डिटेल में तो हमें क्या पढ़ना पड़ेगा cost sheet में, तो सर इस चैप्टर में सीखने को मिलेगा, इसमें सीखने को मिलेगा हमें प्रॉफिट निकालना या फिर लॉस निकालना। सर प्रॉफिट एंड लॉस तो फाइनेंशियल में भी निकालना सीखते थे, लेकिन इसको निकालना होगा अकॉर्डिंग, सर निकालना होगा अकॉर्डिंग टू कॉस्ट। बड़ी सीधी सी बात है, कॉस्ट के हिसाब से प्रॉफिट या लॉस निकालना होगा यहां पे। उसके लिए आपको कुछ बातें पता होना चाहिए। हम पहले क्या करते थे सर, नॉर्मली ये बनाया ट्रेडिंग पी एंड एल और काम स्टार्ट हो गया हमारा, ये ट्रेडिंग पी एंड एल। यहां पे हमारा डेबिट क्रेडिट का कोई मतलब नहीं रह जाता। यहां पे हम जो फॉलो करने वाले हैं ना, वो करने वाले हैं शीट, cost sheet का नाम है। तो शीट का मतलब है एक टेबुलर फॉर्म में, शीट का मतलब है एक शीट होगा और इस शीट पे कुछ ऐसे डिटेल हम फिल कर देंगे। यहां डेबिट क्रेडिट का कोई लेना नहीं देना नहीं है, इस तरीके से शीट होगा। और यहां पे हम हर एक चीज का एक कॉस्टिंग बना के एक प्रॉफिट या लॉस निकाल लेंगे, दैट इज इसको बोला गया cost sheet. यहां पे हम कॉस्टिंग के हिसाब से अपना प्रॉफिट एंड लॉस निकालेंगे, तो इसलिए बोला गया सर इसको cost sheet. सर अब कॉस्टिंग को बाइफिकेशन करें ना, अगर हम अगर अकॉर्डिंग टू कॉस्ट देखें, कॉस्ट का बाइफिकेशन करें तो कॉस्ट को दो भाग में बांटा गया है, जो कि हमें इस शीट के अंदर समझाना होगा एग्जामिनर को। सर एक होता है हमारा डायरेक्ट, एक होता है हमारा इनडायरेक्ट। सर डायरेक्ट का मतलब क्या है और इनडायरेक्ट का मतलब क्या है? डायरेक्ट का मतलब यह है जो अपेरेंटली दिख रहा है, जिसे आप देख के बता सकते हो, डायरेक्टली बता सकते हो कि ये है, उसे बोलेंगे डायरेक्ट। सीधा देख के उसके कॉस्टिंग को मेजरमेंट कर सकते हो, उसे क्या बोलेंगे सर? डायरेक्ट। बिल्कुल ये क्लास भी अपलोड होंगी, सारी क्लासेस अपलोड होगी जैसे कि पहले होती आई है। तो डायरेक्ट कॉस्ट, अगर मैं सिंपल सी बात, मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक एग्जांपल लिया था, जैसे कि बर्गर का बात किया था मैंने, इसके अंदर मैकडी के अंदर आप जानते हो, तो अगर मैं बात करूं तो आपको अगर मैं उसकी कॉस्टिंग बताऊं ना, तो आपने भले ही सौ रुपए का खरीदा, लेकिन उसके अंदर जो बंद है, जो ब्रेड है, मान लेते हैं दस रुपए का, उसके अंदर जो आलू की टिक्की है मान लेते हैं वो भी दस रुपए का, कितना हद मान के मान लोगे, इतना ऐसा तो नहीं है पांच किलो आलू लगा देंगे उसमें, तो ये बीस रुपए का, और बाकी उसके अंदर पनीर डलवा लो, चीज डलवा लो, दैट इज आपका मान लो वो भी दस रुपए का टोटल पड़ता, थोड़ा थोड़ा तो डालेंगे वो, तो टोटल आप अंदाजे से ले लेते हो सर तीस रुपए का बर्गर है, हमसे सौ ले रहा है, वो कमाई कितना कर रहा है, सत्तर रुपए। यानी आप किसी प्रोडक्ट को देख के उसका कॉस्टिंग जज कर लेना, उसको बोलते हैं। आपने पता है क्या जज जो करते हो ना, वो कौन सा कॉस्ट जज करते हो, डायरेक्ट कॉस्ट जज करते हो। जैसे मेरे पास ये कैलकुलेटर था, कैलकुलेटर का जजमेंट लिया, हमने बोला भैया पचास से साठ रुपए में बन जाता होगा, दो सौ रुपए में बेच रहा है, तो हम कौन से कॉस्ट की जजमेंट कर रहे हैं, डायरेक्ट की। तो डायरेक्ट कॉस्ट वो होता है जिस जो डायरेक्टली लगता है प्रोडक्ट को बनाने में, उसे बोलते हैं हम डायरेक्ट कॉस्ट। इनडायरेक्ट कॉस्ट क्या होता है सर, जो आप नहीं सोच पाते। जैसे फैक्ट्री के अंदर या फिर मैं बर्गर की बात करूं, उस जहां पे गए थे आप आउटलेट पे लेने के लिए, वहां पे देखो आपका एसी, एक ट्यूबलाइट जल रहा है, दस ट्यूबलाइट जल रहा है, तो दस ट्यूबलाइट का कितना खर्चा आपके बर्गर पे है। जो सरवाइव कर रहा है वहां पे, जो आपको सर्व कर रहा है, जो उसका कितना खर्चा आपके ऊपर, सैलरी आपसे कितना लिया जा रहा है, जो क्लीनर है उसका सैलरी कितना लिया जा रहा है, गार्ड जो है उसका सैलरी कितना लिया जा रहा है, ये सारी चीजें तो आप देख ही नहीं रहे हैं। वो कॉस्ट कौन सा होगा हमारा, इनडायरेक्ट। यानी जिस खर्चे को मोटा मोटी, एक बोलते हैं ना मोटा मोटा इतना खर्चा आएगा, तो जिस खर्चे को मोटा मोटी आप पता कर लेते हो दैट इज डायरेक्ट एक्सपेंस, और जिस खर्चे को आप पता नहीं कर पाते वो कौन सा होता है हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंस। लेकिन सर डायरेक्ट एक्सपेंस में भी दो चीजें हैं, तीन चीजें हैं बेसिकली। अगर आप डायरेक्ट एक्सपेंस में भी जाओगे तो यहां भी तीन चीजें निकल के आएंगी। सर तीन चीजें क्या निकल के आएंगी यहां पे, एक तो आएगा मटीरियल। सर मटीरियल का मतलब, जैसे आप यहां पे बर्गर की मैं बात कर रहा हूं तो बर्गर के अंदर बंद है आपका, वो मटीरियल है, टिक्की आपका मटीरियल है, उसमें चीज डला हुआ है या पनीर डला हुआ है, वो क्या है, मटीरियल है। लेकिन इसके साथ साथ उसे जो रैपर करा जा रहा है वो भी एक मटीरियल है, रैप करके देते हैं ना आपको, वो भी क्या है, एक मटीरियल है। तो एक हो गया वो मटेरियल। उसके बाद आपने सोचा कि किस इस प्रोडक्ट को बनाने में कितना टाइम लग रहा होगा, उसकी सैलरी इतनी हो जाएगी, तो आप डायरेक्ट लेबर भी कई बार पता कर सकते हो, जिसका पीस रेट वेज रेट के हिसाब से हमें गिवन होता है। तो डायरेक्ट के अंदर आप देखोगे ना, मैं डायरेक्ट खर्चे की बात कर रहा हूं सर, मैं बात किसकी कर रहा हूं, डायरेक्ट खर्चे की, एक्सपेंस की। तो अगर मैं डायरेक्ट एक्सपेंस की बात करूं ना, तो एक तो डायरेक्ट एक्सपेंस में हमारा मटेरियल आ जाएगा, सेकंड वन आ जाएगा हमारा लेबर, और थर्ड वन आ जाएगा हमारा ओवरहेड।
हम पहले बेसिक कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर लेते हैं माइंड में, फिर हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे। सर मटेरियल का मतलब सामान, सिंपल सी बात है। लेबर का मतलब मेहनत जो लग रहा है। सर लेबर तो डिटरमाइन करना बहुत मुश्किल है, ऐसा नहीं है, कुछ चीजें प्रोडक्ट आपका पीस वाइज भी मिलता है, उसमें पता कर लेते हैं हम लेबर कितना है। जैसे मान लेते हैं कि आपने कुछ काम एक स्पेशली करवाया अपने लिए, तो बोलेगा भैया सामान का तो इतना लगेगा आपका, आपका दो सौ रुपए तो सामान सामान आ जाएगा। आपने कोई मान लेते हैं आ, ऐसा काम डेकोरेशन वगैरह या कुछ भी ऐसा काम अपने लिए स्पेशली ऑर्डर किया, तो बोला भैया दो सौ का तो सामान आएगा और हमारी दिहाड़ी दे देना, सौ रुपए मेरा लेबर लगेगा, जितने काम करूँ एक घंटा लगे दो घंटा लगे तो तीन सौ हो गया ना। तो ये डायरेक्ट है, डायरेक्ट के अंदर आपको मटेरियल भी पता चल गया और लेबर। और ओवरहेड क्या होता है? खर्चा। ओवरहेड का खर्चा होता है। पहले हम जो अकाउंट्स में पढ़ते थे ना, अकाउंट्स में खर्चा, पी एंड एल में debit, direct expense, indirect expense. Costing बोलता है भैया डायरेक्ट डायरेक्ट इनडायरेक्ट खर्चे के चक्कर में मत पड़ो, हम खर्चे का नाम एक मॉडर्न नाम रखेंगे जिसको बोलेंगे ओवरहेड। तो अगर मैं कॉस्टिंग में बोलूं ओवरहेड, मैं बोलूं कि तीन ही खर्चे रखेगा, लेबर यानी इसमें वेजेस है और खर्चा। मैं बोलूं भैया, अगर बोलूं मैं फॉर एग्जांपल डेप्रिसिएशन का खर्चा, सर ओवरहेड है, बिजली का बिल ओवरहेड है, पानी का बिल ओवरहेड है, अकाउंटेंट की सैलरी वेज लेबर में आ जाएगा। यानी इसके अलावा जितने अपार्ट ऑफ खर्चे हैं ना, वो सारे के सारे खर्चे आपके किसमें आ जाते हैं? ओवरहेड में। रेंट, मकान का किराया, वैसे तो बोलते हैं रेंट इज अ एक्सपेंस, लेकिन अब कॉस्टिंग में ऐसा नहीं होगा, रेंट क्या है? ओवरहेड है। समझ में आ रही है बात आपको? ये सारा रहेगा। सर इनडायरेक्ट का मतलब क्या है? इनडायरेक्ट जिसके बारे में आप पता ही नहीं कर पा रहे सर। सर ऐसा कौन सा खर्चा नहीं पता कर पा रहे? एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री के अंदर माल तैयार हो रहा है, कितने का माल लग रहा है, एक लेबर कितना पीस ले रहा है, कितना बिजली का बिल लग रहा है, ये सब पता कर सकते हो। ऐसा भी कर सकते हो कि भैया एक पीस को बनाने में एक घंटा मशीन चलता है, एक घंटे में दो यूनिट लगेगा, तो ये क्या हो गया? ओवरहेड, डायरेक्ट ओवरहेड जिसका आप पता कर सकते हो। लेकिन व्हाट अबाउट उसका जिसके बारे में पता नहीं है, जहाँ पे कोई कंसिडर नहीं किया जाता, बाहर गार्ड खड़ा है, वो गार्ड भी तो इसी फैक्ट्री के माल बनाने के लिए खड़ा है, तो उसका जो खर्चा है वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। सेम ऐसे इसके ऊपर मान लेते हैं रैपर वगैरह किया जाता है, पैकिंग किया जाता है, तो माल तो बनने के बाद पैकिंग हो रहा है बाहर, वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। सेम मान लेते हैं कि इस सामान को ले जाना, लेके आना, कैरेज का खर्चा हो रहा है, बन गया तैयार, एक जगह से दूसरे जगह ले जा रहे हैं, तो ये भी तो खर्चा कंपनी के कॉस्ट से ही तो रिकवर होगा। ये कौन सा खर्चा है? इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। तो यहाँ पे भी देखा जाए तो सेम तीन पार्ट आने वाले हैं। यहाँ पे भी आप देखोगे तो तीन पार्ट ही होंगे।
एक होगा हमारा सर मटेरियल, एक होगा हमारा सर लेबर, एक होगा हमारा ओवरहेड। ओवरहेड को ना मैं OH लिख दिया करूंगा। तीन तरीके के हमारे यहां पे खर्चे होने वाले हैं, सिंपल सी बात है। यानी हमारे खर्चे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट हैं। ये हमारा cost sheet जो रहेगा ना, cost sheet के अंदर पता है हम क्या करेंगे, cost sheet के अंदर हम खर्चे को डिवाइड कर देंगे। हमारा कुछ ऐसे यहाँ खर्चा आएगा, फिर इसके बाद कुछ खर्चे निकल के ये आएगा, फिर इस खर्चे को निकल के आएगा, फिर हमारा अल्टीमेटली सेल्स या प्रॉफिट निकल जाएगा। अभी हम देखेंगे उन चीजों को। तो सर हम कॉस्ट की टाइप की बात करें तो कॉस्टिंग को बांटा जाए तो दो पार्ट में बट जाता है हमारा। इस वाले पार्ट को हम ध्यान नहीं देते फिलहाल के लिए, हम इस वाले पार्ट को ध्यान नहीं देते हैं फिलहाल के लिए, ठीक है। ये पार्ट नहीं है, हमें सिर्फ ऊपर वाले पार्ट को ध्यान देना है। ये आपकी किताब का ही है, हटा ही देते हैं इसको ना, क्रॉप ही कर देता है इससे अच्छा तो। चलिए अब कहता है क्या सर, मटीरियल, मटीरियल के बाद हमारा क्या है सर, लेबर और एक्सपेंस। मटीरियल में देखा जाए तो डायरेक्ट मटीरियल डायरेक्ट भी हो सकता है, इनडायरेक्ट भी हो सकता है, लेबर भी डायरेक्ट भी हो सकता है, और एक्सपेंस, एक्सपेंस का मतलब ओवरहेड, ये भी डायरेक्ट भी हो सकता है और इनडायरेक्ट भी हो सकता है। अब इनडायरेक्ट कहां कहां हो सकता है सर? डायरेक्ट तो माल बनके तैयार हो गया, इनडायरेक्ट कहां कहां हो सकता है सर? फैक्ट्री में हो सकता है इनडायरेक्ट, ऑफिस में हो सकता है इनडायरेक्ट, और कहां हो सकता है सर? सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन के एरिया में हो सकता है। यानी फैक्ट्री में इनडायरेक्ट कहां हो सकता है? जो गेट के बाहर गार्ड खड़ा है उसकी सैलरी जा रही है, that is indirect expense. Office में हो सकता है जहां पे सेल हो रहा है सामान, माल तो बनके तैयार हो गया, जहां सेल हो रहा है तो सेल होगा, डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट, अकाउंटेंट सैलरी, ये सारी चीजें होगा, वो कौन सा होगा? ऑफिस का। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में फ्री सैंपल दे रहे हैं, ले भाई एक सैंपल लेके देख ले, या फिर वहां पे ऐड कर रहे हैं, स्टिकर्स लगा रहे हैं, तो वो भी तो हमारा खर्चा ही है कहीं ना कहीं, उसी कॉस्ट में से तो रिकवर होगा। वो कहाँ हो जाता है? सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, यानी माल को डिस्ट्रीब्यूट करने का खर्चा। सेम ऐसे अगर देखा जाए ना तो हमारा लेबर के अंदर इनडायरेक्ट में क्या होगा, जो फैक्ट्री में है, ऑफिस में लेबर, हालांकि मैंने यहाँ एग्जांपल ले लिया था इसका, तो ये यहाँ फैक्ट्री में हो सकता है, ऑफिस में हो सकता है, सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन। मैं एक बार मटेरियल का दोबारा से एग्जांपल ले लेता हूं जो कि हमारा फैक्ट्री में होगा। जैसे हम कोई भी प्रोडक्ट करते हैं तो ये रॉ मटेरियल हो गया, ऑफिस के अंदर क्या हो गया, उसके अंदर पैकिंग हो गया, मतलब final packing. Selling and distribution में क्या हो गया, मान लेते हैं कि फाइनल स्टीकर वगैरह लगाए जा रहे हैं, क्लीनर वगैरह जो लगा रहे हैं वो हो गया, या फिर आप फाइनली जो कर रहे हो। लेबर में क्या हो गया, फैक्ट्री में तो डायरेक्टली जो वेज रेट लेता है, ऑफिस में क्या हो गया, जो अकाउंटेंट वगैरह हो गया उस तरीके से। और इसके सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में जो सेलिंग एजेंट है उसके लिए हो जाएगा। सेम ऐसा देखा जाए हमारे किसकी बात करते हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर फैक्ट्री में भी हो सकता है, ऑफिस में हो सकता है। यानी सर डायरेक्ट एक्सपेंस सिर्फ फैक्ट्री में ही होता है, ध्यान रखिएगा, छोटी सी बात है। डायरेक्ट एक्सपेंस कहां हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ, लेकिन इनडायरेक्ट तीन जगह चला जाता है, फैक्ट्री में भी हो सकता है आपका, सेलिंग ऑफिस में भी हो सकता है, और साथ के साथ आपका कहां हो सकता है, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में भी हो सकता है। ये तीन चीजें याद रखना। यानी सर डायरेक्ट कहां होगा, डायरेक्ट सिर्फ और सिर्फ हमारा, सर ये वीडियो अभी नहीं कहीं यूट्यूब पे अपलोड होगी, अभी नहीं होगी ये अपलोड तो फिलहाल। तो डायरेक्ट की हम बात करें ना, तो डायरेक्ट की बात करें तो डायरेक्ट वो है जो कि फैक्ट्री के अंदर होगा, और इनडायरेक्ट तीनों जगह हो सकता है, फैक्ट्री के अंदर भी, ऑफिस के अंदर भी और दूसरी जगह भी। तो कॉस्ट को हमने डिटरमाइन किया तीन तरीके से होता है। अब एक बार हम पढ़ भी लेते हैं सर। अगर मैं डायरेक्ट मटेरियल की बात करूं, डायरेक्ट मटेरियल की बात करूं या इनडायरेक्ट मटेरियल की बात करूं, यहां एग्जांपल भी देखिएगा क्या क्या है। कहता है सर डायरेक्ट मटेरियल वो है इज ऑल्सो आपका described as a raw material. जो रॉ मटेरियल कच्चा माल जो होता है डायरेक्ट मटेरियल है। प्रोसेस में जो भी जाता है, जैसे मटेरियल हो गया, और उसे प्राइम मटेरियल भी बोला जाता है। इस शब्द को याद रखिएगा, प्राइम मटेरियल यानी प्राइम कॉस्ट भी बोला जाता है। प्रोडक्शन मटेरियल भी बोला जाता है, स्टोर मटेरियल भी बोला जाता है। कंस आपका जो हमारा यूज होने होने वाला है कंस्ट्रक्शन के लिए, सीमेंट वगैरह, वहां के लिए भी मटेरियल बोला जाता है। इसके बाद देखा जाए तो वॉपिंग मटेरियल भी बोला जाता है, या फिर कार्डबोर्ड बॉक्सेस वगैरह, जैसे कार्डबोर्ड बॉक्सेस क्या आपके पूरे बॉक्स में जाते हैं ना वो, तो ये क्या है हमारे किसका एग्जाम्पल है, मैंने सिर्फ डायरेक्ट मटेरियल लिखा और उसका एग्जाम्पल लिख दिया यहाँ पे। अगली बात करते हैं इनडायरेक्ट में क्या होगा sir. Indirect material consumable store हो सकता है, जैसे ऑयल हो सकता है, एंड क्या हो सकता है सर, वेस्टेज हो सकता है, आपका प्रिंटिंग हो सकता है इनडायरेक्ट मटेरियल में, जो उसके ऊपर पेंट करके, मतलब स्टिकर्स वगैरह मान लीजिए। फ्यू एग्जांपल इनडायरेक्ट मटेरियल के क्या क्या हो सकते हैं, जैसे कि फैक्ट्री, ऑफिस और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, तीन जगह पे हमारे हो सकते हैं ये क्या इनडायरेक्ट मटेरियल। कहां कहां हो सकता है हमारा, फैक्ट्री में भी हो सकता है, ऑफिस में भी हो सकता है। सर लेबर में क्या होगा सर, लेबर के अंदर मटेरियल को फिनिश करने के लिए जो एफर्ट लगाया जाएगा नीडेड सच ह्यूमन एफर्ट को हम लेबर कहेंगे। और labour can be direct as well as sir direct labour ये है हमारा डायरेक्ट लेबर जो प्रोडक्शन से सीधा सीधा रिलेटेड होता है। कहता है direct labour is also described as a process labour, आपका प्रोडक्टिव लेबर या फिर कह लो ऑपरेटिंग लेबर या मैन्युफैक्चरिंग लेबर या डायरेक्ट। और मैं सीधी सीधी बात करूं, दो पेज पढ़ लिया ना, इसका एक कंक्लूजन निकालू ना, मैं अभी तक वही बोल रहा था, डायरेक्ट मटेरियल कौन सा होगा जो सर सीधा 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 सामान बनाने में यूज होगा डायरेक्ट मटेरियल। इनडायरेक्ट जो कि सीधा नहीं होगा लेकिन यूज तो हो रहा है, वो तीन जगह हो सकता है सर। कहां कहां हो सकता है सर? फैक्ट्री में भी हो सकता है और ऑफिस में भी हो सकता है और सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन में भी हो सकता है। लेबर भी सेम ऐसे ही है सर, डायरेक्ट भी हो सकता है इनडायरेक्ट। जो हमारा सामान बनाने में जो लेबर लगा हुआ है मेन, उसे डायरेक्ट लेबर बोल देंगे, और जो ऑफिस में अलग अलग जगह पे उसे क्या बोल देंगे, इनडायरेक्ट लेबर बोल देंगे। एग्जाम्पल है इनडायरेक्ट लेबर का, may be related to the factory, office, selling and distribution. तो ये सारे नोट्स आपके ऑलरेडी अपलोडेड हो गए होंगे, नहीं होंगे तो मैं करवा दूंगा। अब इसके अंदर इनडायरेक्ट में कौन होता है? स्टोर कीपर हो गया, फॉरमैन हो गया, जो कि सामान बना ही नहीं रहा लेकिन फॉरमैन क्या कर रहा है, सिर्फ देख रहा है। टाइम कीपर हो गया आपका, या फिर आपका जो डायरेक्शन दे रहा है, फिर डायरेक्टर फी, सैलरी, ये सारी चीजें क्या है हमारे इनडायरेक्ट में आ जाता है। एक्सपेंस कौन से होते हैं सर? डायरेक्ट एक्सपेंस हो सकते हैं और इनडायरेक्ट। और एक्सपेंस को मैंने यहां क्लियरली बता दिया, इसको क्या बोलेंगे सर हम? ओवरहेड बोलेंगे। मैन्युफैक्चरिंग वर्क फैक्ट्री, अब इसके बाद डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। अब ये किसके एग्जांपल है? मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, वर्क या फैक्ट्री प्रोडक्शन, ये सर एग्जांपल है डायरेक्ट के। Rent related to the insurance of factory premises, power use to the factory building, plant and machinery. कहता है कि मैन्युफैक्चरिंग और फैक्ट्री और प्रोडक्शन से रिलेटेड होगा उसकी बात कर रहे हैं। यानी खर्चे भी सर दो ही हैं, मिला के हम बात करें। ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन में क्या-क्या हो सकता है, ऑफिस में क्या-क्या खर्चे हो सकते हैं, ये बस सिंपल सी बात है। ऑफिस का किराया, ऑफिस में लाइट, हीटिंग, यानी ऑफिस के अंदर जो खर्चा है भाई वो ऑफिस का है। मैं अपना प्रिंटर अपने फैक्ट्री में रखूंगा तो फैक्ट्री का खर्चा है, और अपने ऑफिस में ले जाके यूज करूंगा तो ऑफिस का खर्चा है। आपका वहां पे एंड टेलीग्राम वगैरह, पोस्टेज का, टेलीफोन का खर्चा, तो ये सारे खर्चे आपके, मैंने कुछ एक एग्जांपल दे दिया, क्लियर होगा। लेकिन हम जब प्रैक्टिकल करेंगे ना अभी तो और ज्यादा क्लियर होगा। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में कौन-कौन से खर्चे हो जाएंगे, वो लिस्ट लिखा हुआ है कि सर पैकिंग के खर्चे हैं, लोडिंग चार्ज खर्चे हैं, या फिर कैरेज आउटवर्ड मान लो आप, या कलेक्शन चार्जेस है, बेड डेट्स है, ये सारे कहां के खर्चे माने जाएंगे, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन के खर्चे माने जाएंगे। कहता है कि आइटम एक्सक्लूड, ये बड़ी खास बात कही इसने, ये मैं इसी का वेट कर रहा था, ये मुझे समझाना था।
देखो हम कॉस्टिंग कर रहे हैं, प्रॉफिट एंड लॉस निकालेंगे, यानी सर कॉस्ट के अंदर हम प्रॉफिट एंड लॉस इस चैप्टर में निकालने वाले हैं। तो सर फाइनेंस में भी तो निकाला था, फाइनेंस में हम सारे खर्चे दिखा देते थे सारे, लेकिन कॉस्ट के पी एंड एल निकालते टाइम पे बोला गया भैया ऐसा खर्चा जो कि हमारे प्रोडक्ट से रिलेटेड ही नहीं है उसको दूर करो यहाँ से। यानी जब हम पी एंड एल बनाएँगे ना, इनका जब स्टेटमेंट प्रॉफिट निकालेंगे लॉस निकालेंगे, तो ऐसा खर्चा जो कि हमारा रिलेटेड ही ना हो, किससे रिलेटेड ना हो, उस प्रोडक्ट को बनाने से उसे दूर कर दो। अगर एग्जामिनर उस खर्चे को दे तो इग्नोर इट। तो सर ऐसे कौन-कौन से खर्चे हैं जो कि उससे रिलेटेड होता है और हमें इग्नोर करके चलना है, वो यहाँ पे लिस्ट गिवन है जिसको ध्यान से देखिएगा, कई बार एग्जामिनर पूछ भी लेता है। क्या कहता है, there are certain item which are include in the financial account. ये फाइनेंशियल अकाउंट में इंक्लूड होता है but not in cost account में नहीं होता, ये पता होना बहुत जरूरी है। जैसे कहता है एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट, यानी प्रॉफिट का बंटवारा, जैसे दो पार्टनर है, दो पार्टनर प्रॉफिट बांट रहे हैं, या फिर उसके एप्रोप्रिएशन मतलब जनरल रिजर्व में पैसा ट्रांसफर कर दिया। भैया जनरल रिजर्व में आप पैसा ट्रांसफर कर रहे हो तो प्रॉफिट का एप्रोप्रिएशन कर रहे हो, उसका प्रोडक्ट से क्या ले, ले, लेना देना है। जबकि जनरल रिजर्व हमें एक तरीके से खर्चा मान के पी एंड एल में से डेबिट करते हैं, फिर हम रिजर्व एंड सरप्लस में लेके जाते हैं। तो यहाँ पे कहता है कि एप्रोप्रिएशन ऑफ आपका सिंकिंग फंड, सिंकिंग फंड का मतलब सर डीआरआर, आपने अगर ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा हो या फिर आपने आ, उसमें पढ़ा हो कॉर्पोरेट में तो डीआरआर, तो डीआरआर भी हमारा एक तरीके से खर्चे की तरीके से ट्रीट करते हैं प्रॉफिट में से, लेकिन वो सर हमारा फाइनेंस का खर्चा है। डिविडेंड पेड कर रहे हो शेयर होल्डर को। अब मैं बना रहा हूँ यहाँ पे कैलकुलेटर, और कैलकुलेटर को बनाने से लेके बेचने तक का खर्चा निकाल रहा हूँ, तो शेयर होल्डर का डिविडेंड से इसका कोई लेना ही देना नहीं है। मैं नहीं पे कर रहा डिविडेंड को, कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा बनाने के खर्चे पे। तो डिविडेंड भी किसका खर्चा है सर, हमारा फाइनेंस का खर्चा है, कॉस्ट का नहीं है। टैक्स इनकम एंड प्रॉफिट पे जो भी टैक्सेस दोगे आप इनकम और प्रॉफिट के ऊपर, तीन खर्चे हो गए, ध्यान दीजिएगा। एक तो सिंकिंग फंड का खर्चा, डिविडेंड पे, टैक्सेस जो प्रॉफिट के ऊपर दोगे, और क्या है sir, transfer to general reserve, अभी जो बता रहा था मैं, transfer in excess of provision on depreciation, depreciation पे प्रोविजन बनाना आपका, तो ये सर हमारा इसका खर्चा नहीं है, क्योंकि हम कॉस्टिंग बनाते हैं हमेशा एक्चुअल के हिसाब से। अगर मैंने कहा कि ये डेप्रीशिएशन इतना प्रोविजन है लग सकता है, तो नहीं सर, जितना लगा है उसी के हिसाब से कॉस्टिंग निकालिए, क्योंकि हम कस्टमर को ऐसे थोड़ी ना बोलेंगे कि भाई इसका प्रोडक्ट का प्राइस सात भी हो सकता है और आठ भी हो सकता है, उसे तो एग्जैक्ट प्राइस बताना पड़ेगा हमें। एंड बैड डेट्स प्रोविजन ये नहीं लिया जाएगा। Amount return of goodwill, preliminary expense और अंडरराइटर कमीशन ये भी नहीं लिया जाएगा। सर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस आपको पता होना चाहिए, शेयर इशू करने से पहले, कंपनी बनने से पहले खर्चे, इसको ना राइट ऑफ किया जाता, वैसे तो अकाउंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूं तो था, अब बोला गया राइट ऑफ का कोई चक्कर नहीं है, एक बार में दिखाए जो नए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आए, लेकिन कॉस्टिंग के अंदर अभी भी पुराने के हिसाब से सोच रहे हैं कि अगर ऐसा कोई खर्चा हो तो उसको कहां मानना है, फाइनेंस का, कॉस्ट का खर्चा वो नहीं है।
चार्जेबल आपका डोनेशन, डोनेशन अगर देते हो किसी को, चैरिटेबल डोनेशन देते हो तो वो भी आपका किसका खर्चा है, डोनेशन से हमारे प्रोडक्ट का बनाने का क्या मतलब है sir. Loss sale of investment, आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया, बिल्डिंग खरीद लिया और वहाँ नुकसान हो गया तो प्रोडक्ट से कोई लेना देना नहीं है। एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर ऑफ आपका कंपनीज ऑफिस, ऑफिस क्या करा आपने, ट्रांसफर कर दिया कंपनी के ऑफिस को, आप एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट कर रहे हो, उसका खर्चा हम थोड़ी बियर करेंगे, ये नहीं माना जाएगा। आपका क्या है, इंटरेस्ट ऑन बैंक, सर नहीं होता, ये परेशान करेगा। जैसे मैंने बोला चलो प्रॉफिट निकालो और मैंने बोला इंटरेस्ट, सर इग्नोर, इंटरेस्ट हमारा कॉस्ट से क्या लेना देना सर। डिबेंचर पे, मोर्टगेज पे कोई भी इंटरेस्ट हो नहीं लिया जाएगा। ये सारे लिस्ट वो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे जिस खर्चे को हम अपने जो प्रॉफिट एंड लॉस बनाएँगे उसमें नहीं दिखाएँगे। आपका डीमर्ज पे, आपका डैमेज पेबल आपने कर दिया, किसी का डैमेज कर दिया जिसे हम बोलते हैं कि कंपनसेशन पे, कोई मतलब नहीं है। पेनल्टीज दिया आपने, फाइन दिया, लॉस ड्यू टू आपका, आपका स्क्रैपिंग मशीनरी, उसका कोई नहीं होगा। आपका remuneration paid to the proprietor excluding, मतलब इस सब चीजों का कोई मतलब यहाँ पे नहीं है। प्योरली फाइनेंशियल इनकम, कुछ इनकम भी है जिसको नहीं कंसीडर करना। वो जितने भी करे थे वो क्या थे सर, सारे खर्चे थे। सर एक बार फिर से मैं पूरा बता दूँगा, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, अभी मैं एक बार बस आ, बताने दो, फिर पाँच मिनट के अंदर पूरा हम कर लेंगे। तो सर इंटरेस्ट रिसीव भी हमारा इनकम नहीं है, इंटरेस्ट पेड जब खर्चा नहीं है तो इंटरेस्ट रिसीव भी इनकम नहीं है। Profit made sale of investment ये भी इनकम नहीं है, क्योंकि हमारा प्रॉफिट किससे होना चाहिए सर, ये कैलकुलेटर बना रहा हूँ तो कैलकुलेटर बना के होना चाहिए, ठीक है ना। इसके बाद कहता है सर रेंट रिसीव इनकम नहीं है, ट्रांसफर फी रिसीव इनकम नहीं है सर, ये आएँगे आपके आगे आने वाले चैप्टर में, क्योंकि जब मैं करूँगा ना रिकंसिलेशन तो ये सारे खर्चे दिख जाएँगे। इंटरेस्ट डिविडेंड रिसीव नहीं है सर, ब्रोकिंग रिसीव कोई भी नहीं है, डिस्काउंट या फिर कमीशन रिसीव करते हो तो ये भी हमारा खर्च इनकम नहीं है, ये भी इनकम नहीं माना जाएगा। तो अभी तक फटाफट से अभी तक क्या देखा, बड़ी छोटी सी चीजें देखिए, मैं एक वर्ड में कंक्लूड करूँ कि भैया हमारा जो सिलेबस है दस बारह चैप्टर का है, उसमें से कुछ आना है, तो सिलेबस तो अभी क्या करेंगे जान के, जब चैप्टर आएगा तो देखेंगे। अभी हमने देखा कॉस्टिंग सीख रहे हैं और कॉस्टिंग के अंदर कुछ मोटी मोटी बातें सीखना। एक ओवरहेड नाम नया आया है, उस ओवरहेड नाम को क्या बोलते हैं हम, खर्चे को बोलते हैं, खर्चे को बदल के नाम रख दिया ओवरहेड। और यहाँ पे खर्चे होते हैं हमारे डायरेक्ट खर्चे होते हैं, इनडायरेक्ट। और मैं सही बताऊँ ना तो क्वेश्चन करते हुए आपको फर्क ही नहीं पड़ेगा कि कौन सा खर्चा डायरेक्ट है कौन सा इनडायरेक्ट, आप करते जाओगे बस। तो लेकिन फिर भी थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ खर्चे डायरेक्ट होते हैं, कुछ इनडायरेक्ट होते हैं। डायरेक्ट खर्चे वो होते हैं जो हमें दिखता है और हम फटाफट से जज कर सकते हैं, और डायरेक्ट खर्चा फैक्ट्री में ही खर्चा होता है। कुछ इनडायरेक्ट खर्चे होते हैं जिसको हम कैलकुलेट नहीं कर पाते, लेकिन बहुत डिटेल में जाएँगे तो कैलकुलेशन होगा। और ये तीनों जगह हो सकता है, ऑफिस में भी हो सकता है, फैक्ट्री में भी हो सकता है, और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट पे भी हो सकता है। ऑफिस का मतलब सर जब प्रोडक्ट बन के आपके ऑफिस में चले जाता है बिकने के लिए, जहाँ से शोरूम से बेचते हो, that is called office. Selling and distribution जब आपका मार्केट में प्रोडक्ट जाता है तो वहाँ भी खर्चे होते हैं, एडवर्टीजमेंट वगैरह, वो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का पार्ट माना जाता है। तो कितने सारे खर्चे ऑफिस के हैं, सेलिंग के, वो सारी हम अभी बात करेंगे।
और इसके बाद क्या देखा सर हमने, कुछ ऐसे खर्चे हैं जो कि प्योरली किसके हैं सर, फाइनेंस के हैं, उस खर्चे को हम क्या करेंगे, इग्नोर करके चलेंगे। और अगर कोई फाइनेंस का इनकम है उसको भी इग्नोर करके चलेंगे, यानी cost account करते समय पे इस खर्चे की कोई वैल्यू नहीं रह जाती। सर इसके बाद एबनॉर्मल गेन या लॉस, लॉस और gain on sale of fix assets, loss business property account या फिर आपका थेफ्ट फायर अकर, ये भी हमारा एबनॉर्मल लॉस गेन के एग्जाम्पल है जिसको हम कंसीडर नहीं करते, लेकिन इस पे मैं स्टार बना देता हूं, कब कब कुछ टाइम पे करना भी पड़ता है। अब बात आता है सर, एक वर्ड आता है सर प्राइम कॉस्ट। ये वाली थ्योरी ना प्राइम कॉस्ट वाली ना, जब मैं क्वेश्चन करके दिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा प्राइम कॉस्ट क्या होता है, फैक्ट्री कॉस्ट आपका क्या होता है। अब देखिए हम जो सवाल करेंगे ना कैसे करने वाले मैं बता देता हूं, हालांकि मैंने बना रखा है लेकिन फिर उसमें हम जो सवाल हमें पी एंड एल बनाना है तो पी एंड एल बनाने का क्या तरीका रहेगा वो देख लेते हैं एक बार। यानी फॉर्मेट पी एंड एल का। अमाउंट और यहां पर्टिकुलर और इधर cost sheet, इधर लिखेंगे cost sheet. बुक की पीडीएफ नहीं होगी अभी, मैं जो नोट्स मैं क्वेश्चन कराऊंगा उनकी पीडीएफ होगी, बाकी पढ़ने के लिए रीडिंग के लिए बुक आपको लेना पड़ेगा। सबसे पहले ना हम यहां पे सारे खर्चे लिखेंगे। सबसे पहले हम लिखने वाले हैं परचेज, सबसे पहले हम लिखने वाले हैं परचेज, और परचेज के अंदर ना हम खर्चे जोड़ देंगे। कौन से खर्चे जोड़ देंगे? Opening stock, opening stock. Sir opening stock, अब मैं स्टॉक को थोड़ा सा एक्सप्लेन करूं ना तो स्टॉक तीन तरीके के होते हैं, क्योंकि हम कॉस्टिंग सीख रहे हैं। पहले तो तीन तरीके के स्टॉक को इग्नोर करके चलते थे, अब स्टॉक सर तीन तरीके के हैं। एक है हमारा रॉ मटेरियल, एक है हमारा वर्क इन प्रोग्रेस, एक है फिनिश प्रोडक्ट। फिनिश प्रोडक्ट।
अगर हम बात करें रॉ मटेरियल फिनिश प्रोडक्ट, तो बड़ी सीधी सी बात है, कच्चा माल, रॉ मटेरियल का मतलब कच्चा माल है। जैसे आप एग्जांपल करो, घर में रोटी वगैरह बनाते हो, उसी का एग्जांपल ले ले, तो जो सूखा आटा होता है वो रॉ मटेरियल है। जो गीला आटा होता है, क्योंकि उसको गीले आटे के अंदर ना एक एक्स्ट्रा एफर्ट और डालना है। क्या डलेगा उसके अंदर? लेबर डलना है, मतलब कि कुछ थोड़ा सा और काम कर दे तो रोटी बनके तैयार हो जाएगी। तो जो गीला आटा है वर्क इन प्रोग्रेस है, मतलब अभी इसे हम आ, मतलब कि यूज भी नहीं कर सकते और छोड़ भी नहीं सकते, ऐसे सिचुएशन में। सूखा आटा तो स्टॉक में पड़ा रहता है। वर्क इन प्रोग्रेस इसका मतलब ज्यादा समय लंबे तक हम नहीं रख सकते हैं। इसके बाद क्या बनता है हमारा फाइनली, जब रोटी बनके तैयार हो गया तो फिनिश प्रोडक्ट। तो स्टेजेस हैं इनके, एक है हमारा क्या, रॉ मटेरियल यानी कच्चे माल का ओपनिंग स्टॉक या क्लोजिंग स्टॉक जो भी हो, इसके बाद वर्क इन प्रोग्रेस का, उसके बाद लास्ट में फिनिश गुड्स। फिनिश गुड्स कौन सा होता है? जो बिकने के लिए हमेशा तैयार है। तो यहाँ पे जो मैंने ओपनिंग स्टॉक लिखा है ना, रॉ मटेरियल को मैं आप पता है किस नाम से बोलूँगा, रॉ मटेरियल को आरएम लिख दूँगा, वर्क इन प्रोग्रेस को डब्ल्यूआईपी बोल दूँगा मैं, और फिनिश गुड्स को ना मैं थोड़ा एफजी यूज करा करूँगा। तो ओपनिंग स्टॉक किसका सर, माइनस कर देंगे यहाँ क्लोजिंग स्टॉक, ये भी किसका होगा सर, परचेज को यहीं लिखिए, ओपनिंग रॉ मटेरियल को यहाँ लिखिए, माइनस कर दीजिए इसको और इसको माइनस करके डायरेक्टली आप बाहर लिख दीजिए। यानी इसके बाद और कोई खर्चे हैं क्या? बिल्कुल है, जैसे आपका वेजेस, जैसे कि वेजेस, अब वेजेस के भी कैटेगरी हैं सर। वेजेस कौन से वाला, अगर हम वेजेस की बात करें तो तीन तरीके का वेजेस है यहाँ। वेजेस की बात करें तो तीन तरीके का वेजेस है। एक तो आपका होता है डायरेक्टली प्रोडक्शन से रिलेटेड, हालाँकि दो तरीके का ही मान लो, एक तो डायरेक्ट होता है हमारा प्रोडक्शन से रिलेटेड और एक होता है अनप्रोडक्टिव। यानी सर वेजेस दो है, एक प्रोडक्टिव और एक अनप्रोडक्टिव। सर प्रोडक्टिव कौन सा है, अनप्रोडक्टिव कौन सा है, वो भी देख लेते हैं। जो एक डायरेक्टली मान लेते हैं, हम सैलरी आठ घंटे की देते हैं आपको, सौ रुपए मान लेते हैं कि आपको आठ सौ रुपए पर डे मिल रहा है, सौ रुपए घंटे की सैलरी है, लेकिन आप बीच में दो घंटे लंच भी करते हो, तो दो घंटे लंच कर रहे हो तो वैसे प्रोडक्टिव वेजेस देखा जाए तो 600 ही हुआ ना। आपको काम करने की तनख्वाह तो 600 ही हुआ। दो घंटे का मैं आपको वेजेस ज़रूर पेड कर रहा हूँ, लेकिन वो प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है, वो कौन सा है हमारा? अनप्रोडक्टिव वेजेस। समझ में आई बात? आपको ऐसे ढूँढने की ज़रूरत नहीं है, सवाल अपने आप ही आपको देगा। प्रोडक्टिव वेजेस हमारा डायरेक्ट एक्सपेंस का पार्ट होता है और ये हमारा फैक्ट्री एक्सपेंस का पार्ट होता है। इसके कई नाम हैं, इसके भी कई नाम हैं, हम अभी देख लेंगे थ्योरी वाले पार्ट में। तो सर वेजेस कौन से वाला है? प्रोडक्टिव वेजेस जो यहाँ लिखा है दैट इज प्रोडक्टिव। इसके बाद हो सकता है आपका मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस यानी ये भी डायरेक्ट होना चाहिए। और सिंपल वर्ड में बोलूं तो सारे डायरेक्ट एक्सपेंस, और यही डायरेक्ट एक्सपेंस है जो मैंने लिखा है, इससे ज्यादा नहीं होता कभी भी। अभी लेंगे इनडायरेक्ट भी, हर जगह की कैटेगरी अलग अलग कर रखा है हमने। बस मुझे फॉर्मेट वगैरह समझाने दीजिए, कुछ बच्चे डाउट भी पूछ रहे हैं तो मैं इसलिए ध्यान नहीं दे रहा। इसके बाद ना एक हेडिंग जनरेट होगा, उस हेडिंग को बोलेंगे हम प्राइम कॉस्ट। जब इन सभी को टोटल कर लेंगे ना तो दैट इज प्राइम कॉस्ट। और सर प्राइम कॉस्ट ही क्या होता है सर? डायरेक्ट कॉस्ट। इसको एक नाम और जाना जाता है डायरेक्ट कॉस्ट, है ना, डायरेक्ट ही तो है जो प्रोडक्ट के ऊपर लग रहा है, तो दैट इज आपका प्राइम कॉस्ट कह लो या फिर आप डायरेक्ट कॉस्ट कह लो। इसको हटा देते हैं। पहला हेडिंग हमारा बनके तैयार हो गया, और जो पहला हेडिंग बन के आया हमारा दैट इज हमारा प्राइम कॉस्ट आ गया बनके, मतलब कि कुछ टोटल करने के बाद जो हमें निकल के आया प्राइम कॉस्ट। अब इसके बाद ना हमें लिखने पता है क्या है, फैक्ट्री के खर्चे। इसके बाद हमें लिखना है फैक्ट्री के खर्चे, इसके बाद लिखना है फैक्ट्री के खर्चे। दो से एक दो दिन तो आपको लगेगा कि पता नहीं सब्जेक्ट कैसा चल रहा है ये, लेकिन उसके बाद सब समझ में आने लगेगा। यहाँ पे हम सारे फैक्ट्री के खर्चे लिखेंगे। कुछ एग्जाम्पल अगर मैं लूं फैक्ट्री के खर्चे के तो क्या क्या हो सकते हैं, अनप्रोडक्टिव वेजेस या फिर फैक्ट्री ओवरहेड, अब बच्चे बोलेंगे सर डायरेक्ट एक्सपेंस तो फैक्ट्री में ही होता है। डायरेक्ट एक्सपेंस ये वो है जो कि सीधा मटेरियल पे लग रहा है। अब सुपरवाइजर है, वो मटेरियल पे थोड़ी उसका काम है कोई, वो तो बस देख रहा है, लेबर को देख रहा है, तो वो आ जाएगा फैक्ट्री खर्चे में। फैक्ट्री ओवरहेड में क्या क्या आ सकता है उसकी मैं एक लिस्ट दे दूँगा जिससे कि आपको क्लियरिटी मिल जाएगी। जैसे ही इनको हम प्लस करेंगे ना, ऊपर से प्लस करके ये आया, फिर इनको इनको प्लस करेंगे, मैं एक एग्जांपल भी लूँगा, तो ये आ जाएगा हमारा ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। क्या आ जाएगा sir? Gross factory cost. Gross factory cost के बाद हम आ जाएँगे यहाँ पे क्या, फिर से इसके अंदर हम प्लस कर देंगे और माइनस कर देंगे। सर क्या प्लस करेंगे? ओपनिंग। सर ओपनिंग में डब्ल्यू आई पी, और सर माइनस करेंगे क्योंकि फैक्ट्री के बाद ही बनता है ये, ये आ जाएगा क्लोजिंग। यानी सर यहाँ प्लस माइनस करके रिजल्ट व्हाटएवर आए हमारा फर्क नहीं पड़ता, ये आ गया। इसके बाद एक नई हेडिंग जनरेट हो जाएगी जिसको हम बोलेंगे net factory cost. Net factory cost, और इसी को पता है क्या बोलते हैं? वर्क कॉस्ट। इसी को बोला जाता है हमारा वर्क कॉस्ट, इसी को बोला जाएगा वर्क कॉस्ट। पूरा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है ये। चलिए, जैसे ही आपका वर्क कॉस्ट निकलेगा, इसके अंदर हमें कुछ चीजों को फिर से माइनस करना होगा, प्लस करना होगा। एडमिन, मैंने माइनस बोल दिया, एडमिन एक्सपेंस, जिसे एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस भी नाम से बोलेंगे हम। सर क्या क्या हो सकता है, यानी ये मैं सिंपल सी एक बहुत इजी वर्ड में बोलूं ना, ऑफिस के खर्चे। फैक्ट्री निकल गया तो फैक्ट्री के बाद किसका नंबर आता है? ऑफिस, ऑफिस के एक्सपेंस। यानी सर ऑफिस का रेंट, मैं बेसिक सा एग्जांपल ले लेता हूं, ऑफिस। अगर फैक्ट्री के रेंट की बात करूँ तो यहाँ आ जाएगा, ऑफिस के रेंट की बात करूँ तो यहाँ आ जाएगा। मैंने फैक्ट्री एक्सपेंस लिखा, बेसिकली क्या लिखा जाता है अकाउंट्स इसमें, ओवरहेड लिखा जाएगा, ठीक है। तो फटाफट से हमने लिख लिया यहाँ फैक्ट्री का रेंट, ऑफिस, जो भी ये टोटल करके आया। हम जैसे ही इसको टोटल करेंगे एक और नई हेडिंग तैयार हो जाएगी हमारी, उसका नाम होगा हमारा, फैक्ट्री भी हो गया, ऑफिस भी हो गया, माल बन के तैयार है तो उसे बोलेंगे cost of production. Cost of production.
जो भी टोटल करके आएगा, यानी सीक्वेंस चलता जाएगा, उसको क्या बोलेंगे? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। जैसे ही कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होगा, इसके अंदर से हमें फिर से कुछ चीजें माइनस और प्लस करनी होगी, प्लस और माइनस। प्लस करेंगे फिर से हम ओपनिंग स्टॉक। अब आपको समझ में आ रहा होगा आप कौन सा ओपनिंग स्टॉक लेंगे, दो तो यूज ही हो गया, माइनस करेंगे क्लोजिंग स्टॉक, तो बचा कौन सा बताओ? इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं, यानी सर दो तो यूज ही हो गया, अब एक ही बचा ना, कौन सा? फिनिश गुड्स। एग्जामिनर जो है ना आपसे थोड़ा उलझाने की कोशिश करेगा ना, वो यही करेगा। मैं जहां जहां एग्जामिनर आपको परेशान कर सकता है मैं वहां पे स्टार भी लगा देता हूं, यहां परेशान करेगा एग्जामिनर। इस क्वेश्चन में सिर्फ यही वाला पॉइंट है जहां परेशानी होती है, बाकी तो कुछ नहीं, सब एडलेस करने वाली बात है। जैसे ही हम इसको प्लस कर देंगे, माइनस कर देंगे, तो आ जाएगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। आपने बहुत यूज करा होगा पहले, वो तो बड़ा सिंपल सा था, हमें सब कुछ मिल जाता था फाइनेंस में, यहां पे नहीं मिलेगा। इसको बोलेंगे हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। ये सारा ऊपर से ना ऐड होता हुआ आ रहा है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के बाद हम यहां माइनस कर देंगे सेलिंग एक्सपेंस। सर जो यहां माइनस करेंगे ना selling and distribution expense, sir यहां पे सर सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस में क्या आ सकता है? अगर मैं सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस की बात करूं तो क्या आ सकता है? मैं थोड़ा ऊपर कर देता हूं फिर एक साथ दिखा दूंगा। सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस में आ सकता है सर आपका डिलीवरी या कैरिज आउटवर्ड, आपका आ सकता है कैरिज आउटवर्ड या डिलीवरी व्हीकल्स चार्ज या सेलिंग फ्री सैंपल, ये आ जाएगा। जैसे ही हम इसको यहां पे लिखेंगे, नया हेडिंग फिर जनरेट। अब जो एक न्यू हेडिंग जनरेट होगा सर, दैट इज आपका होगा कॉस्ट ऑफ सेल्स। क्या जनरेट होगा सर? कॉस्ट ऑफ सेल, यानी ये कीमत हमें पड़ेगी। और जैसे ही हम इसको माइनस कर लेंगे, किससे माइनस करेंगे? नीचे सबसे नीचे डाउन में लिख देता हूं मैं सेल्स। अगर आपको सेल्स पता है और आपको कॉस्ट ऑफ सेल्स पता है तो बीच का डिफरेंस क्या होगा? या तो प्रॉफिट होगा या लॉस। एग्जामिनर यही पूछेगा आपसे ज्यादा से ज्यादा टाइम।
एग्जामिनर आपसे ज्यादा से ज्यादा टाइम यही पूछेगा। यानी सर यहाँ पे हेडिंग थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करके याद भी नहीं रखना, चार पाँच क्वेश्चन करेंगे वैसे याद हो जाना है। तो मैं अगर हेडिंग को तोड़ूं यहाँ पे, मैं एक जगह दिखा देता हूं, एक जगह तो पॉसिबल देखते हैं। या ऐसा करता हूं, चलिए। मैं इसको टू बी कंटिन्यू यहाँ लेके आ जाता हूँ। करना कुछ नहीं है बेसिकली, यहाँ से मैं कॉपी करके वहाँ ले जाता हूँ उसको, और इतना इनफ होगा वहाँ ले जाना। हाँ, हाँ, ये ले जाते हैं, ये लीजिए आमने सामने आपको दिखा दिया है। इससे मिटा के हाँ जी, अब आपको विजुअल हो जाएगा प्रॉपर, ठीक है। यानी इसके बाद कंटिन्यू है, जब नोटिंग करेंगे ना तो इसके बाद कंटिन्यू है। अब मैं हेडिंग हेडिंग को हाईलाइट करूँ एक बार कि सर आपने हेडिंग में क्या क्या कराया है, तो मैं हेडिंग को हाईलाइट करने जा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। पहला हेडिंग ये है, फर्स्ट हेडिंग की बात मैं करूँ, फर्स्ट हेडिंग की बात करूँ तो फर्स्ट हेडिंग हमारा ये है, ये तो हाईलाइट ही नहीं हो रहा।
चलिए हम ले लेते हैं, सर्कल ले लेते हैं। फर्स्ट हेडिंग हमारा ये है, अगर हम हेडिंग की बात करें तो। सर सेकंड हेडिंग क्या है? ये रहा। थर्ड हेडिंग क्या है सर? ये रहा। फोर्थ हेडिंग क्या है सर? ये रहा। फिफ्थ हेडिंग क्या है सर? ये है। और सिक्स हेडिंग क्या है सर? ये है। यानी अगर मैं cost sheet को डिटरमाइन करने जाऊं तो cost sheet कितने हेडिंग याद रखने हमें? पहला क्या है सर? प्राइम कॉस्ट। दूसरा क्या है? ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। तीसरा क्या है? नेट फैक्ट्री कॉस्ट। उसके बाद क्या है? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। फिर क्या है? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। और लास्ट है हमारा कॉस्ट ऑफ सेल्स। ठीक है ना? फिर से पांचों हेडिंग, छह हेडिंग देखिए। पहला प्राइम कॉस्ट, प्राइम कॉस्ट को दूसरा नाम क्या कहते हैं? डायरेक्ट कॉस्ट। दूसरा क्या है सर हमारा? दूसरा फैक्ट्री कॉस्ट। फैक्ट्री कॉस्ट को हम और क्या कहते हैं? वर्क कॉस्ट भी कहते हैं, लेकिन नेट वाले को। इसके बाद फैक्ट्री कॉस्ट के बाद क्या आएगा हमारा? Net factory cost. Net factory cost के बाद कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, माल बनाने का खर्चा, फिर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड और लास्ट में कॉस्ट ऑफ सेल्स। ये छह पॉइंट आपको याद रखने होंगे जो हेडिंग है। डब्ल्यू आई पी वाला जो सेक्शन है ना, डब्ल्यू आई पी बहुत रेयर यूज होता है, होता ही नहीं मान के चलो ये वाला पॉइंट तो यूज क्यों नहीं होता सर ये वाला यूज? क्योंकि बहुत कम कंपनी में डब्ल्यू आई पी का स्टॉक जो रखते हैं वो आपको दिया होगा एग्जाम्पल क्वेश्चन में। सर प्राइम कॉस्ट निकालने से पहले की बात करें, प्राइम कॉस्ट निकालने से पहले की बात करें तो हमें परचेज लिखना है, ओपनिंग स्टॉक लिखना है, माइनस करेंगे क्लोजिंग स्टॉक, और ये स्टॉक कौन से वाला होगा? रॉ मटेरियल वाला होगा, और प्लस कर देंगे सारे डायरेक्ट एक्सपेंस, वेजेस हो चाहे मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस हो, क्या निकल के आएगा? Prime cost. प्राइम कॉस्ट के बाद हम फैक्ट्री के खर्चे को अगर हम इसमें एड ऑन कर दे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा? ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। उसमें डब्ल्यू आई पी को माइनस प्लस अगर कर दे तो क्या आ जाएगा? नेट फैक्ट्री कॉस्ट। और डब्ल्यू आई पी के बाद अगर हम उसके अंदर एडमिन के खर्चे और जोड़ दें जो कि ऑफिस के खर्चे होते हैं तो क्या आ जाएगा हमारा? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। उसके बाद हम ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक माइनस प्लस कर दें तो क्या आ जाएगा हमारा? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। और उसके बाद कॉस्ट ऑफ अगर सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन माइनस हम प्लस कर देते हैं इसके अंदर जो भी होना है, क्या आएगा हमारा? कॉस्ट ऑफ सेल्स। और प्रॉफिट अगर कॉस्ट ऑफ सेल्स में हम एड ऑन कर दे तो निकल के आएगा सेल्स। अगर सेल्स दे दे तो बीच का डिफरेंस प्रॉफिट या लॉस जो भी निकलेगा वो निकाल सकते हैं। तो ये बेसिकली हम जब भी कोई भी क्वेश्चन करेंगे ना वो इस फॉर्मेट में करने वाले हैं। इसी फॉर्मेट को ना एक मैंने सिस्टमेटिक तरीके से कर दिया है। अभी फिर से देखते हैं अभी क्या सीखा है, देखते हैं कितने बच्चों को याद है नहीं है। चलिए देखिए, पहले हमने क्या देखा सर, cost sheet का फॉर्मेट देख रहे हैं। सबसे पहले क्या था sir, raw material consume. Raw material देखो एक ना मजे की बात है, रॉ मटेरियल कंज्यूम, कंज्यूम का मतलब पता है क्या होता है, ओपनिंग स्टॉक प्लस में परचेज माइनस में, ये होता है raw material consume. Raw material consume अगर आप लोगे ना तो आप ये वाली चीज ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ये ऊपर वाली बातें जो लिखी है वही है, या तो आपको एग्जामिनर ये देगा या तो फिर ये देगा, समझ रहे हो बात आप, क्योंकि इसी को कंज्यूम के फॉर्मेट में भी आपको दिया जा सकता है। फिर हमने क्या करा, डायरेक्ट वेजेस और डायरेक्ट एक्सपेंस। क्या निकल के आया पहला topic, prime cost. Prime cost का मतलब वो खर्चा जो कि डायरेक्टली हमें पता चल जाता है। इसके बाद फैक्ट्री ओवरहेड आएँगे सर। फैक्ट्री ओवरहेड में क्या क्या हो सकता है वो वर्किंग नोट नंबर वन में चेक करते हैं। तो चलिए हम factory overhead working number note number one में देख ही लेते हैं। ये सारे लिस्ट मैंने लिख दिया है फैक्ट्री ओवरहेड। जब भी आप क्वेश्चन करोगे तो परेशानी होने ही वाली नहीं है आपको। क्यों? क्योंकि सारी चीजें मैं पहले से ही लेके चल रहा हूं। तो सर फैक्ट्री में क्या क्या आ सकता है sir, unproductive wages. Unproductive wages मतलब वही जो खाली टाइम जा रहा है लंच में। इसके बाद सर एस्टिमेटिंग। एस्टिमेटिंग का मतलब होता है अंदाजा लगाना कि इतना काम करने में कितना खर्चा आएगा, यानी प्लानिंग करना एक तरीके से। इसके बाद आपका कैंटीन वेलफेयर एक्सपेंस, वर्कर वगैरह जाते हैं ना खाना खाने आने के लिए, तो कैंटीन वगैरह उसका खर्चा हो गया फैक्ट्री में। गोडाउन का एक्सपेंस, ये थोड़ा सा स्पेस रह गया, गोडाउन एक्सपेंस है। ब्रांचेस एक्सपेंस, अगर मेरे एक से दो ज्यादा गोडाउन है, मान लेते हैं गोडाउन एक नहीं होता ना, एक हो गया दूसरा हो गया, तो ये सारे फैक्ट्री का ही खर्चा माना जाता है। आपका डेप्रीशिएशन, फैक्ट्री के अंदर जो मशीनरी चल रहा है उसके ऊपर, मान लो मैं कहूं ऑफिस के अंदर प्रिंटर है तो उसका डेप्रीशिएशन ऑफिस में जाएगा, ठीक है। इसके बाद कंज्यूमेबल स्टोर, छोटे मोटे खर्चे ऐसे हो जाते हैं जो कि ऑफिस में, जैसे कंज्यूमेबल स्टोर की मैं बात करूं तो जैसे मशीनरी के अंदर कॉटन लग जाता है, मशीनरी के अंदर ग्रीसिंग करनी पड़ जाती है, मशीनरी के अंदर ऑयलिंग करनी पड़ जाती है, तो इसको हम कंज्यूमेबल स्टोर में रख देते हैं। ट्रेनिंग वर्कर, वर्कर को हम ट्रेनिंग देंगे, जब वर्कर को ट्रेनिंग देंगे that is also part of क्या है हमारा ये एक्सपेंस है। वर्कर को जब कभी भी हम ट्रेनिंग देंगे तो ये भी हमारा क्या माना जाएगा सर, ये भी हमारा माना जाएगा एक्सपेंस। इसके बाद सर ट्रेनिंग के बाद क्या है हमारा पावर जो यूज होगा, मैंने शायद पीछे ना पावर वहाँ ले लिया था, पावर आपका इसका पार्ट माना जाएगा। अब ये ध्यान रखना होगा कि डायरेक्ट का है इनडायरेक्ट का है। मैं देख लेता हूँ एक बार मैंने पावर कहाँ कंसीडर किया, मुझे याद है मैंने यहाँ तो नहीं ले लिया पावर, नहीं यहाँ पावर नहीं लिया मैंने, पावर का डिस्कशन ही नहीं किया यहाँ पे। चलिए पावर, इसके बाद रेंट वेयर हाउस, वेयर हाउस का मतलब गोडाउन ही होता है एक तरीके से जहाँ माल को रखते हैं। लूज टूल्स रिटर्न ऑफ, अब लूज टूल्स देखो प्रिलिमिनरी एक्सपेंस रिटर्न ऑफ या अंडरराइटर कमीशन रिटर्न ऑफ वो नहीं आएगा, लेकिन लूज टूल्स रिटर्न ऑफ यहाँ पे आएगा। तो कितने खर्चे हो गए हमारे, मैंने यहाँ पे लिखे हैं, वैसे तो बहुत हो सकते हैं लेकिन मैं गिन लेता हूँ, एक दो तीन, ये क्या सीख रहे हैं हम, चार पांच छह सात आठ नौ दस और ग्यारह। ये क्या सीख रहे हैं सर, फैक्ट्री के खर्चे कौन कौन से होते हैं उसकी बातें चल रही है अभी कि फैक्ट्री के खर्चे कौन कौन से होंगे।
इसके बाद और भी है क्या? बिल्कुल सर, और भी खर्चे हैं हमारे फैक्ट्री के। देखिए क्या क्या फैक्ट्री के खर्चे हैं। और देखिए और खर्चे हैं फैक्ट्री के, क्या है सर? 11 के बाद नंबर 12, ये भी फैक्ट्री के खर्चे हैं। जैसे वाटर सप्लाई, पानी का सप्लाई है, या फिर वर्क मैनेजर सैलरी जो वर्क मैनेजर का है, ये भी हमारा फैक्ट्री का ही खर्चा कंसीडर किया जाएगा। आपका लॉस ऑन प्लांट, आपका जो एश्योर्ड नॉर्मल वाला, नॉर्मल लॉस अगर हुआ तो वो माना जाएगा यहाँ का। Insurance on stock raw material, raw material का इंश्योरेंस करोगे तो ये भी फैक्ट्री का खर्चा है आपका। प्रोविडेंट फंड, जो फैक्ट्री के अंदर वर्कर काम कर रहे हैं उसका, वो भी यहीं का पार्ट माना जाएगा। आपका स्टोरेज एंड ऑफ द आपका फाइनेंशियल, जो भी स्टोरेज आप करते हो वहाँ पे, उसके लिए जो खर्चा होगा यहाँ पे माना जाएगा। सर स्टोरेज ऑफ फाइनेंशियल का मतलब क्या है? जो भी आप पेमेंट कर रहे हो, जैसे कि आपने स्टोर कोल्ड वगैरह ले लिया, आप होता है ना कई बार वेयर हाउस किराए पे ले लेते हैं, तो फैक्ट्री के अंदर ही कंसिडर किया जाएगा। सर 17 नंबर पे क्या है सर? एक्सपेरिमेंटल एक्सपेंस, आप आर एन डी करते हो, जैसे कि कोविड की वैक्सीन बनी तो फैक्ट्री में बहुत ज्यादा उस पर एक्सपेरिमेंट हुआ, कभी चूहे पे एक्सपेरिमेंट किया, कभी किस पे किया, तो वो भी तो खर्चा हो रहा है ना, तो वो भी एक्सपेरिमेंटल है। वेजेस ऑन फायरमैन, हम रखते हैं कई बार हमारे ऑफिस में, अगर ऐसा कोई सेंसिटिव एरिया है तो हम एक वर्कर रखते हैं कि भाई आग वाग लग जाए तो उसको बुझाने के लिए, तो फायरमैन। सेल ऑफ स्क्रैप, जो भी आपका स्क्रैप बिकेगा ना वो माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस तो नहीं होगा सर, माइनस हो जाएगा। 19वां खर्चा नहीं है एक तरीके से। अब स्क्रैप, सेल ऑफ स्क्रैप क्या होता है? कुछ ऐसे खर्चे होते हैं जैसे कि मान लेते हैं स्टील है, एक ये स्टील आया, ठीक है, ये तो रॉ मटेरियल है स्टील। अब इसमें से अगर कटोरी निकालनी हो तो कितना भी आप करोगे तो ये कटोरी निकाल पाओगे या प्लेट निकाल पाओगे, जो ये वाला हिस्सा बीच का ये तो स्क्रैप में ही जाएगा ना, तो इस स्क्रैप को बेचते हो तो वो आपका जो आता है वो माइनस कर दिया जाता है, लेकिन ये डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट वो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो सर हमने ये क्या देखा था अभी, अभी देखा था sir working note number 1, that is हमारा क्या था, फैक्ट्री के खर्चे। तो इतने सारे फैक्ट्री के खर्चे, तो आपने भी ऐसे ही करना है, क्योंकि इतना सारा लिखोगे तो बहुत बड़ा बन जाएगा एक तरीके से। कितना बड़ा बन जाएगा, दो पेज का तो वही आ जाएगा। तो आपने क्या करना है, factory overhead working note number 1, और जो पीछे आपने करा है उसका टोटल करके आपको क्या करना है, बड़ी सीधी सी बात है, आपको यहाँ दिखा देना है टोटल। यानी सर ये वाला पार्ट यहाँ आ गया, मैं वही चीजें रिपीट कर रहा हूँ एक तरीके से, और ये वाला यहाँ आ गया जो मैंने पहले समझाया था, तो ये आ गया। यानी प्राइम कॉस्ट निकालने के लिए क्या चाहिए sir, raw material opening stock minus closing stock plus में direct expense is equal to prime cost. Prime cost क्या होता है, जो कि सीधा सीधा मटेरियल बनाने या किसी चीज को मैन्युफैक्चर करने के लिए लगता है। उसके बाद क्या है सर, फैक्ट्री कॉस्ट। कितने सारे फैक्ट्री कॉस्ट अभी हमने देख लिए कि अनप्रोडक्टिव वेजेस हो गया, कैंटीन एक्सपेंस हो गया आपका, या गराज रेंट हो गया, या वेयर हाउस रेंट हो गया, वो सारे कहां माने जाएँगे हमारे फैक्ट्री। जैसे ही फैक्ट्री करेंगे आ जाएगा सर ग्रॉस। क्या आ जाएगा, ग्रॉस। ग्रॉस के बाद हमें निकालना पड़ेगा सर क्या, फटाफट से निकालना पड़ेगा हमें इसके अंदर ओपनिंग डब्ल्यू आई पी को माइनस कर देंगे, प्लस और माइनस कर देंगे तो हमारा जो रिजल्ट निकल के आएगा क्या, नेट फैक्ट्री कॉस्ट। अभी करा था मैं, दोबारा दोबारा रिपीट करवा रहा हूं ताकि आपको थोड़ा समझ में आ जाए। क्या आ जाएगा? नेट फैक्ट्री। यानी सर अगर मैं ग्रॉस फैक्ट्री और नेट फैक्ट्री के बीच में फासले की बात करूं तो स्टॉक का फासला है और कोई भी फासला नहीं है, वो भी क्या डब्ल्यू I P, opening और क्लोजिंग। एडमिनिस्ट्रेटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव का मतलब है सर ऑफिस का खर्चा, रख रखाव का खर्चा, रख रखाव का खर्चा यानी सर ऑफिस का खर्चा। सर क्या क्या हो सकता है ऑफिस के खर्चे में, तो देख लेते हैं सर ऑफिस के खर्चे में क्या क्या होता है। देखिए क्या हो सकता है सर, ऑडिटर आता है ऑडिट फीस लेगा। और क्या हो सकता है सर, आपका लीगल चार्ज होगा, ऑडिट फीस होगा, टेलीफोन का खर्चा होगा, ऑफिस का रेंट होगा, ऑफिस का डेप्रिसिएशन होगा, यानी जितने भी खर्चे ऑफिस से रिलेटेड है वो सारे कहां चले जाएंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड में। मैंने बोला ऑफिस का बिजली का बिल आया भाई तो एडमिन में जाएगा। मैंने बोला फैक्ट्री का बिजली का बिल आया तो फैक्ट्री ओवरहेड में जाएगा। बड़ी सीधी सी बात है, ठीक है। तो इसके बाद ऑफिस का खर्चा हम जैसे ही यहां कंसीडर करते हैं, ऑफिस का खर्चा कंसीडर करने के बाद हमारे पास क्या आ जाता है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, सामान को बनाने का खर्चा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। यानी कितने हेडिंग हो गए देखो, सबसे पहले प्राइम कॉस्ट कर चुके हैं, ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट कर चुके हैं, नेट फैक्ट्री कॉस्ट हो गया, चौथा था कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, छह ही बताए थे ना, पांचवा और ये क्या है हमारा छठा। इसके बाद सर क्या आ जाता है हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में हम क्या करते हैं, फिर से माइनस प्लस कर देते हैं, लेकिन कौन से वाला स्टॉक, फिनिश गुड्स कर देते हैं, तो हमारा रिजल्ट आता है cost of, cost of production good sold बोल लो या कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड बोल लो, बात एक ही है। ये सिर्फ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होता है, ये गुड सोल्ड और ऐड हो गया हमारा। सर अब इसके अंदर देखा जाए फिर हम ऐड करते हैं इसमें क्या, selling and distribution overhead. Sir क्या क्या हो सकता है सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड, उसकी लिस्ट देख लेते हैं। Sir selling and distribution overhead की हम बात करें तो क्या क्या हो सकता है सर, कैरिज हो सकता है, सेल्स एक्सपेंस हो सकता है, वेजेस हो सकता है। कैरिज मतलब आउटवर्ड, इनवर्ड हुआ ना तो वो चले जाएगा प्राइम कॉस्ट में, कैरिज इनवर्ड हुआ तो कहां चले जाएगा, प्राइम कॉस्ट में, आउटवर्ड हुआ तो यहां आ जाएगा। सेल्स सेलिंग एक्सपेंस हो सकता है, वेजेस, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, जो आप सेल्स करते टाइम पे जो भी आप बिल वगैरह लेके जा रहे हो उस टाइम पे, कमीशन पेड कर रहे हो अपने दुकानदार वगैरह को तो वो है, डिस्काउंट ऑन सेल दे रहे हो तो वो भी आपका खर्चा है, कॉस्ट ऑफ सैंपल, सैंपल आपने जो दिया उसका खर्चा है, यहीं पे आएगा आपका। आपका मार्केटिंग रिसर्च एक्सपेंस आएगा, ट्रेवलिंग एक्सपेंस आएगा, जो आपका एजेंट है जो सामान बेचने जा रहा है वो अपने सैलरी तो ऑलरेडी लेगा ना, तो उसका खर्चा यहाँ जाएगा। तो जैसे ही ये हम कंप्लीट कर देते हैं सर, हमारे पास जो रिजल्ट आ जाता है कॉस्ट ऑफ सेल्स आ जाता है। कॉस्ट ऑफ सेल्स के बाद हमारा क्या आता है सर, प्रॉफिट, बीच का बैलेंसिंग फिगर, और लास्ट में क्या निकल जाता है सर, सेल्स। हमारा लास्ट में पूछा जाएगा सर हमसे, फाइनली देखा जाए तो सेल ही पूछा जाएगा। हम क्वेश्चन बाद में देखेंगे, पहले हम यहां तक समझ लेते हैं। एक बार और हम डिटेलिंग में समझते हैं इसको कि सर cost sheet वाक्य में है क्या। तो अगर मैं समझाऊं आपको सर cost sheet है क्या, सर cost sheet बेसिकली छह पार्टों में बांट दिया गया है, है ना। आपने ही बताया अभी सर cost sheet को कितने पार्ट में बांटा गया है, छह पार्ट में बांट लिया गया है। सर छह पार्ट कौन कौन सा बांट लिया गया है, सर छह पार्ट जो बांटा गया है, अभी आपको बताया था, आप मन में भी रखना, नहीं याद आए कोई बात नहीं, मेरे साथ साथ बोलते रहना है, आपको समझ में आता जाएगा। पहला पार्ट था सर, यहां से स्टार्ट करते हैं पहला पार्ट। पहला पार्ट था सर प्राइम कॉस्ट। पहला पार्ट क्या था सर? इसके बाद आगे चलते गए चलते गए चलते गए, हम आ गए ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। फिर आगे चलते गए, आगे कहां sir? Net factory cost, net factory cost. फिर आगे चलते गए चलते गए, कहां आए? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। और आगे चलते गए तो क्या आया? Cost of goods sold, goods sold. और फिर थोड़ी देर हम आगे चले, कॉस्ट ऑफ सोल्ड कह लो, सेल्स कह लो, कुछ भी कह लेते हैं ना, कॉस्ट ऑफ सेल्स। इसके बाद फिर प्रॉफिट और सेल, अगला स्टेप। हमें तो ये छह पॉइंट मेजर याद रखने हैं ना, फिर प्रॉफिट या फिर सेल जो भी कह रहे हो। यानी सर ये पहला पड़ाव है जिसको पता करना है, फिर आपका अगला आएगा ये, उससे अगला आएगा ये, उससे अगला आएगा ये, पता होना चाहिए। मैं ये ये तो बोल रहा हूं, आपको पता होना चाहिए क्या है। यानी सर पहला आएगा आपका प्राइम कॉस्ट, फिर आएगा ग्रॉस फैक्ट्री, फिर आएगा नेट, फिर आएगा प्रोडक्शन, फिर आएगा गुड्स सोल्ड और फिर लास्ट में कॉस्ट ऑफ सेल्स। लेकिन सर यहां से यहां तक अगर आपको चलना है ना, इतनी आसानी नहीं है। अगर आपको यहां से यहां का सफर पूरा करना है तो आपको नॉलेज होनी चाहिए। सर यहां से यहां तक के सफर को पूरा करने के लिए किसकी नॉलेज होनी चाहिए? सर आपको परचेज आएगा, है कि नहीं, और प्लस क्या हो जाएगा सर? ओपनिंग स्टॉक हो जाएगा, माइनस क्या हो जाएगा सर? क्लोजिंग। कौन से वाला हो जाएगा सर? रॉ मटेरियल। और भी कुछ चीजें जुड़ेगी, बिल्कुल जुड़ेगी सर। क्या चीज जुड़ जाएगी हमारी? डायरेक्ट, मैं एक शब्द में बोल देता हूं एक्सपेंस। अगर आप इतनी चीजों की जानकारी रहते हैं तो आपने पहला पर आप कंप्लीट कर लिया और आप कहां पे पहुंच पाएंगे। लेकिन यहां से यहां तक जाने के लिए कुछ पता करना है या वैसे ही चले जाएंगे? प्राइम कॉस्ट से आपको जाना है ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट पे, तो सर यहां से यहां तक जाने के लिए आपको किस बारे में जानकारी चाहिए? सर आपको चाहिए फैक्ट्री ओवरहेड, याद है सबसे लंबी लिस्ट इसी की है। यहां से यहां तक जाने के लिए आपको चाहिए सर फैक्ट्री ओवरहेड, समझ में आ रहा है ना आपको? अब फिर सर अगर मैं दोबारा अगेन बात करूं कि आपको फिर यहां से यहां जाना है तो क्या चाहिए? यहां से यहां जाने के लिए सर दो ही बातों को आपको जानकारी चाहिए, एक प्लस होगा एक माइनस होगा, एक होगा ओपनिंग स्टॉक, एक होगा माइनस क्या होगा सर क्लोजिंग स्टॉक, और वो भी कौन सा W I P, W I P. Sir अगर आप यहां से यहां तक पहुंच गए हैं तो फिर ज्यादा दूरी नहीं रही, यहां से यहां जाने में क्या चाहिए आपको? यहां से यहां तक जाने में क्या चाहिए? एडमिन एक्सपेंस, यानी ऑफिस का एडमिन एक्सपेंस, ऑफिस के खर्चे। अगर आपको ऑफिस के खर्चे की जानकारी है तो आप बहुत आसानी से यहां से यहां तक जा सकते हैं। अगली बात करें, आप अब यहां से यहां तक जाना है तो क्या चाहिए आपको? सर फिर से चाहिए यहां से यहां तक जाने के लिए कहानी वही ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक, लेकिन कौन सा? एफजी वाला चाहिए आपको। इसके बाद लास्ट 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 यहां से यहां तक जाने के लिए आपको क्या चाहिए sir? Selling and and distribution. यानी ये सारी अगर जानकारी है ना तो cost sheet आपके बाएं हाथ का खेल है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ डेटा आपको गिवन है, डेटा फिल करिए और आप सात नंबर ले जाइए, एग्जामिनर ये कहता है। तो सर यानी यहां से जर्नी स्टार्ट होगा और यहां तक खत्म होगा। मेजर हेडिंग कितने मैंने बता दिए? छह, याद है? Prime cost, gross factory cost, net factory cost, cost of production और इसके बाद कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड और लास्ट है कॉस्ट ऑफ सेल्स। यहां तक किसी बच्चे को दिक्कत है तो बताइए। अभी बच्चे कह रहे हैं सर इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट डायरेक्ट में आपको पढ़ना ही नहीं है, वो तो सिर्फ थ्योरेटिकल पार्ट है, तो उसको जब थ्योरी का पार्ट कवर करेंगे तो तब भी कर लेंगे। अभी तक आप यहां तक मैंने सिर्फ आपको एक सवाल में और एक सिर्फ फॉर्मेट समझाने की कोशिश कर रहा हूं, और अगर यहां तक के आपको फॉर्मेट समझ में आ गया तो अब कोई दिक्कत नहीं है, फिर मेरे लिए आगे चलना आसान रहेगा। हेडिंग भी है इसके अंदर, उसके अंदर कंपोनेंट्स भी ऐड करने हैं। अगर मैं बात करूं यहां पे शेयर इशू एक्सपेंस कहां आएगा बताओ? फाइनेंस का खर्चा नहीं आएगा। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कहां आएगा? नहीं आएगा सर, फाइनेंस का खर्चा है। गुडविल रिटर्न ऑफ नहीं आएगा सर, फाइनेंस का खर्चा। जो वो लिस्ट बताए थे ना, अगर वो खर्चे दे देते हैं तो अगर बोले कि कहां फिट होगा तो बताओ सर आता ही नहीं इसमें, तो फिट कहां से होगा यहाँ पे? क्लियर? चलिए हम आगे चलते हैं। एक सवाल है मेरे पास जो मुझे करना है, जो कि सिर्फ फिल करके आपको दिखाना है, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ नए नए वर्ड से भी और बता दूं कि क्या-क्या वर्ड होते हैं।
चलिए नए नए नाम तो हम बाद में भी डिस्कस कर सकते हैं, हम या कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। देखिए हमने अभी सीखा प्राइम कॉस्ट, अब अंदाजा लग गया होगा प्राइम कॉस्ट कैसे होता है। तो क्या कहता है, it consist of the cost of direct material, वही था, डायरेक्ट लेबर वही था, और डायरेक्ट सर प्राइम कॉस्ट की नॉलेज चाहिए तो आपको डायरेक्ट एक्सपेंस, डायरेक्ट लेबर और डायरेक्ट मटेरियल को जोड़ दीजिए, आ जाएगा prime cost. It's also known as a किस नाम से, फ्लैट कॉस्ट या फिर फर्स्ट क्या कहते हैं, बेसिक फर्स्ट या फ्लैट कॉस्ट। तो ये ना जो सिनोनियम्स मैं लिख रहा हूं ना दूसरे नाम, तो इसको नाम को याद रखिएगा। एग्जामिनर बोल दे कि भैया आप निकालिए क्या फ्लैट कॉस्ट निकालिए, बोले ये कौन सा कॉस्ट पूछ लिया, पता ही नहीं चल रहा, जबकि आपको आता है प्राइम कॉस्ट तो आता ही है। तो प्राइम कॉस्ट का ही दूसरा नाम क्या है, फ्लैट कॉस्ट। इसके बाद अगला है हमारा फैक्ट्री कॉस्ट। अब आपको पता चल रहा होगा सर फैक्ट्री कॉस्ट क्या होता है, अभी बताया। तो कहता है कि ये क्या आपका करेगा, prime cost in addition, prime cost में एडिशन करोगे work of factory overhead which is include cost indirect material. Indirect material, एक डायरेक्ट मटेरियल तो प्राइम में, यहां पे indirect material, indirect labour, indirect expenses, मतलब मोटी मोटी बातें कर रहा है, of the factory, the cost as known as a work cost के नाम से भी जाना जाता है और प्रोडक्शन और मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट के नाम से जाना जाता है। तो वर्क कॉस्ट कह लूं, प्रोडक्शन कह लूं, कुछ भी कह लूं, या फिर फैक्ट्री कॉस्ट मैं कह लूं। इसको हम बाद में देखेंगे। यहां तक सारी पॉइंट्स क्लियर हो रहे हैं आपको, बिल्कुल एकदम क्लियर है। एक ये सवाल आपके सामने है। अब इस सवाल के अंदर अगर मैं देखूं तो raw material consume, wages paid to the direct chargeable expense, oil and wastage, wages foreman, supervisor, मतलब बड़े सारे इसमें ना खर्चे दे दिए हैं। और इसी का मैंने पीडीएफ जो है अपलोड कर दिया आप लोगों के नोट्स में, ठीक है ना, जिसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। तो एक ना बड़े सारे खर्चे गिवन है और इसी खर्चे के हिसाब से हम क्या करने वाले हैं, इस सवाल को सॉल्व करने वाले हैं। और जो अभी तक आपने सीखा है, अभी आपका टेस्टिंग चल रहा है, मान के चलो, क्या आपने जो सीखा है आपको याद है या फिर आपने खत्म कर दिया उसको, देख लेते हैं। तो इस सवाल को करने का, इस टाइप के सवाल को करने का सबसे आसान तरीका होता है, पहले ना फॉर्मेट लिख लो, यानी हेडिंग हेडिंग लिख लो पहले ही, फटाफट क्या करना है फिर फिल करना है। हम ऐसा कभी भी नहीं करेंगे कि पहले प्राइम कॉस्ट ढूंढ ढूंढ के निकालेंगे, फिर ये निकालेंगे वो निकालेंगे, ऐसा नहीं करने वाले हैं। हम क्या करेंगे, बड़ी सीधी सी बात है, पहले ही हम क्या करेंगे यहाँ पे अपने हेडिंग लिख लेंगे। छह हेडिंग तो याद ही है सर। और रही बात सर कितने लाइन छोड़ना है, एक एक लाइन ही छोड़ना है, बाकी नोट बना के तो लिख ही देते हैं हम।
ये हमारा फॉर्मेट बन गया, तैयार हो गया cost sheet का। किसका? cost sheet का। सर डेबिट नहीं लिखोगे? अरे कॉस्टिंग में डेबिट क्रेडिट का कोई काम नहीं है, ठीक है। ये इसके आगे कंटिन्यू करूँगा मैं, जैसे यहाँ भर जाएगा तो आगे लेके जाऊँगा। तो ज्यादातर सवाल में ना डब्ल्यू आई पी होता नहीं है, तो मैं सबसे पहले ऐसे सवाल में जब फॉर्मेट बनाता हूँ ना तो क्वेश्चन में, तो मैं देखता हूँ डब्ल्यू आई पी है कि नहीं है। अगर जो पार्ट नहीं है ना उस पार्ट को हम आगे शिफ्ट करते जाएँगे, एक पार्ट खत्म करते जाएँगे। मान लो डब्ल्यू आई पी नहीं है तो हमारा सीधा आ जाएगा फैक्ट्री कॉस्ट या नेट फैक्ट्री कॉस्ट आ जाएगा सीधा। तो डब्ल्यू आई पी है या नहीं है, है या नहीं है, है या नहीं है, है या नहीं है, है नहीं, क्या है बताओ? नहीं है। तो सर पहली हेडिंग इतने में आ जाएगा प्राइम कॉस्ट, इसके बाद इतने में आ जाएगा फैक्ट्री कॉस्ट, फैक्ट्री को नेट ही बोल देंगे क्योंकि डब्ल्यू आई पी नहीं है। इसके बाद जैसे ही फैक्ट्री कॉस्ट हम यहाँ पे आने वाला है, इसके बाद हमारा क्या आएगा, अगला जो हेडिंग आएगा हमारा, इधर से जोड़ जाड़ के हम ले आएँगे क्या, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। इसके बाद आएगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, इसके बाद आएगा कॉस्ट ऑफ, और लास्ट में हम लिख लेंगे सेल्स, और एग्जामिनर को जवाब मिल जाएगा उसका। ये सारे हमारे हेडिंग मैंने तैयार कर लिए, अब अंदर के कंटेंट लिख लेंगे। सबसे पहले है रॉ मटेरियल कंज्यूम, तो यहाँ का पार्ट है हमारा रॉ मटेरियल कंज्यूम, यहाँ का पार्ट है कंज्यूम। सर कितने रुपए हैं? बड़ी सीधी सी बात है, चालीस हजार। इसके बाद wages paid to the labour, अब बताया नहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट, तो आप मान लो ये डायरेक्ट है जब भी वेजेस लिखे तो यही आएगा वेजेस, डायरेक्ट है ना, वेजेस यहां लिख लेंगे कितने। इसके बाद बोलता है डायरेक्टली चार्जेबल एक्सपेंस, तो खुद ही डायरेक्टली बोल रहा है तो फिर हमें क्या सोचना, कितने रुपए, दो हजार। इसके बाद बोलता है oil and wastage, sir oil and wastage तो फैक्ट्री में आता है ना, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं, एक हेडिंग डाल लेते हैं, कौन सा, फैक्ट्री ओवरहेड, एक हेडिंग डाल लेते हैं फैक्ट्री ओवरहेड, ओवरहेड का, और यहाँ पे डलेगा एक एडमिन, एडमिन एक्सपेंस, है ना, ये हेडिंग पहले डाल लेते हैं। फैक्ट्री ओवरहेड में बताते जाइएगा और मैं फिर क्या करूँगा, लिखता जाऊँगा। तो सबसे पहले हमारा क्या है, wastage, oil and wastage, oil लिख देता हूँ मैं, शॉर्टकट लिख रहा हूँ थोड़ा, कितने, सौ रुपए, मात्र सौ रुपए। हालाँकि मैं चाहूँ तो फैक्ट्री ओवरहेड के यहाँ पे वर्किंग नोट नंबर वन लिख दूँ और मेरे पास स्पेस होगा कहीं पीछे जाके इसको सबको प्लस कर लूँ, लेकिन मेरे पास लग रहा है कि इतने खर्चे नहीं होंगे, मैं यहीं पे लिख रहा हूँ। इसके बाद क्या है सर, वेजेस फॉर फॉरमैन, यही आएगा आपका, कितने रुपए, एक हजार। इसके बाद है store keeper wages, store keeper भी यही होगा। अब देखो स्टोर कीपर ना ऑफिस में भी हो सकता है और यहां भी हो सकता है, हम यहीं का मानेंगे बेसिकली। कितने रुपए? पांच सौ रुपए। इसके बाद क्या है? इलेक्ट्रिक पावर, तो पावर यहीं आएगा। हम पावर पे पहुंच गए ना, अब मेरे को लगता नहीं कि यहाँ पे कम पड़ जाएंगे। फैक्ट्री रेंट भी है, फिर office repair, renewal, factory plant. एक काम करते हैं, हम एक नए पेज पे चलते हैं और वहां पे सारे फैक्ट्री के खर्चे लिख लेते हैं, है ना? ऐसा कर ले। और नए पेज से मतलब है कहाँ लिखें, कहाँ लिखें बताओ। चलो यहीं एडजस्ट कर लेते हैं, छोटा छोटा लिखता हूँ मैं अब, थोड़ा एडजस्टमेंट आपको करना पड़ेगा बस। मैं थोड़ा छोटा छोटा लिख लेता हूँ। सबसे पहले क्या था बताओ दोबारा? ऑयल, ऑयल कितने का था? सौ रुपए। इसके बाद क्या था? वेजेस, कितने हैं वेजेस? हजार रुपए। इसके बाद स्टोर कीपर ना, स्टोर कीपर कितने? पांच सौ। इसके बाद पावर कितने सर? दो सौ रुपए। सारे फैक्ट्री के हैं ये। लाइटिंग, लाइटिंग पांच सौ। रेंट कुछ नहीं बताया, फैक्ट्री का मान के आगे बढ़ो, लिखा हुआ है दो हजार। यानी ये जो ऑफिस का लाइटिंग, एक मिनट, लाइटिंग फैक्ट्री हो गया और ये ऑफिस हो गया, यानी दो है। तो ऑफिस वाला भी साथ का साथ बताना चाहिए ना आपको। मैं लिख लेता हूं लाइटिंग, यहां लिख लिया ना मैंने, ऑफिस का हेडिंग बना लिया है। कितने रुपए ऑफिस का? दो सौ। किधर? ये तो जोड़ के दे रखा है। देखो कहता है भैया सात सौ रुपए का ना हमारा टोटल आया जिसमें पांच सौ फैक्ट्री के अंदर यूसेज हुआ है और ऑफिस के अंदर दो सौ का यूसेज हुआ है, ऐसे दे रखा है, ठीक है ना। इसके बाद रेंट की बात करते हैं, फैक्ट्री का दो हजार और यहां का रेंट, यहां का रेंट एक हजार, ठीक है। इसको थोड़ा छोटा करें, अकाउंट्स में सबसे बड़ी समस्या यही है।
चलिए क्वेश्चन तो बड़ा बड़ा दिखेगा, चिंता ना करें। इसके बाद क्या है सर? इसके बाद सर रिपेयर है, रिपेयर एंड रिन्यूअल। और रिपेयर किस किस चीज का है सर? कहता है कि फैक्ट्री का भी किया, प्लांट का और मशीनरी का और ऑफिस का भी किया। तो फैक्ट्री वाला तो फैक्ट्री में आ जाएगा, रिपेयर रिपेयर आ जाएगा ना। तो मैं दोनों को जोड़ के लिख रहा हूं, ठीक है, मेरे पास स्पेस की कमी है तो मैं दोनों को जोड़ के लिख रहा हूं। यहाँ पे एक तो ये 500 आने वाला है और एक क्या आएगा, 1000 आएगा, यानी टोटल यहाँ पे कितने आ गए, 1500। ये सवाल समझ में आया? और ऑफिस का इसने अलग से दे रखा था प्रेमिसेस का, तो रिपेयर यहाँ पे मैं अलग से लिख रहा हूं, कितने, 200 रुपए। समझ में आ रहा है सारा? इसके बाद डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन में बोलता है ऑफिस का ये है और प्लांट एंड मशीनरी, तो बट ऑब्वियस है कि फैक्ट्री का ही होगा ये, ठीक है ना। तो डेप्रीशिएशन ले लेते हैं। ऑफिस का क्या डेप्रीशिएशन है, 500। दूसरा नहीं बताया तो फैक्ट्री का अजम्पशन ले लेंगे। अब यहां जगह नहीं बची, 200, चलो करते हैं, आगे चलते हैं। और क्या दे रखा है हमें, कंज्यूमेबल स्टोर। अब कंज्यूमेबल स्टोर कहाँ का होता है सर, याद है कुछ कराया था? ऐसे ऐसे कुछ आइटम अगर आ जाए जैसे भूल जाते हो आप, तो, तो मैं आपको याद दिला दूं कि ये जो लिखा है ना इसमें सब कुछ डाल दिया मैंने। क्या कंज्यूमेबल स्टोर है यहाँ पे, दिख रहा है इसमें 7 नंबर पे, हाँ देखिए कंज्यूमेबल स्टोर। तो यहां से भी लिस्ट से भी आप क्या कर सकते हो, चेक कर सकते हो कि अगर आपको दिमाग से ना रहे कि भैया ये कहाँ जाएगा। तो मैंने मैक्सिमम डालने की कोशिश की है। कंज्यूमेबल स्टोर डाल दे फैक्ट्री में, कितने रुपए, 1000। टोटलिंग में बड़ी दिक्कत होगी यहाँ पे, मुझे लगता है टोटलिंग में बड़ी दिक्कत हो जाएगी। चलिए इसके बाद क्या है, कंज्यूमेबल स्टोर, मैनेजर का सैलरी। सर मैनेजर कहाँ पे है ये बताया नहीं है, तो फैक्ट्री में ही मानो मैनेजर हो सकता है और ऑफिस में भी मैनेजर हो सकता है, दोनों जगह हो सकता है। इसके बाद डायरेक्टर का फीस, डायरेक्टर हमेशा कहाँ होता है सर, ऑफिस में ही बैठता है डायरेक्टर, ठीक है ना। तो मैनेजर का सैलरी कहाँ लिखें सर, मैनेजर का सैलरी यहीं लिखना है, एडजस्टमेंट मारना पड़ेगा यहाँ, ज्यादा बचा नहीं है। इसके बाद सेलिंग का होगा मेरे हिसाब से, थोड़ा इसे यहाँ ले जाएं और यहाँ लिखते हैं मैनेजर सैलरी, कितने रुपए हैं, 2000। इसके बाद मैनेजर सैलरी के बाद क्या है हमारा, डायरेक्टर फीस। ये ऑफिस में ज्यादातर बैठते हैं तो मैं ऑफिस का मान के यहां लिख देता हूं कितने। और एक चीज बताऊं ना, कॉस्टिंग के अंदर ना अजम्पशन बहुत ज्यादा देना पड़ता है हमें कि सर ये ऐसा हुआ होगा तो यहां पे ये मान रहे हैं। अब देखो मैनेजर बोल नहीं रहा और डायरेक्टर बोल नहीं रहा, हमें क्या पता कहां बैठ रहा है भाई। अगर हमारे सामने हो वो तो हम पूछ ले भाई तू कहां बैठा था बता दे, फिर उसके हिसाब से बना लेंगे। अब नहीं पता तो आपको अजम्पशन और ये नोट डालने पड़ेंगे।
आपको कहता है office printing and stationery, telephone charges, postage, telegram, salesman commission, ये तो बात का आ जाएगा। तो ये आएगा प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, यही आएगा। और क्या है? टेलीफोन भी यही आएगा, पचास रुपए। और क्या है? पोस्ट, पोस्टेज भी आपका ऑफिस का ही है। और छोटा करते हैं, पोस्टेज भी यही आएगा। कितने? सौ रुपए। आप देखते जाइएगा और मैं तो सुनता जा रहा हूं। सौ रुपए। इसके बाद सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन आ गया, तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन यहां आ जाएगा हमारा, नहीं यहां थोड़ी आता है। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के बाद आता है, है ना। क्या क्या है सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में चेक कर लेते हैं। सर सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में दे रखा है हमें, क्या क्या गिवन है चेक करिए। आप सबसे पहले सेल्समैन का क्या दे रखा है हमारा सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में? कमीशन, मैं कमीशन लिख रहा हूं, कितने? पांच सौ रुपए। इसके बाद ट्रैवलिंग एक्सपेंस, फिर आपका एडवर्टीजमेंट, कितने? पांच सौ। इसके बाद सर वेयर हाउस कहाँ होता है? हाँ ये एग्जैक्टली ये कहाँ होता है? फैक्ट्री में होता है। इसके बाद कैरेज, लेकिन ना वेयर हाउस ना यहां भी होता है सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन के टाइम पे। इसके बाद क्या है? कैरेज आउटवर्ड, कैरेज आउटवर्ड तो यहीं आएगा। कितने? बस एक वेयर हाउस रह गया, इसको एडजस्टमेंट मारना है, वेयर हाउस को एडजस्टमेंट करना है ना। हाँ सही कह रहा हूँ। प्राइम कॉस्ट चलो भैया ऊपर, यहां पे लिख दिया वेयर हाउस, कितने? दो सौ रुपए। अब मैं अगेन कह दूं वेयर हाउस ना आपका ऑफिस में, मतलब कि सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का भी हो सकता है। ऐसा होता है ना, जैसे कि मैं एक पॉइंट बना लेता हूं कि भैया यहां से सारा सामान बिकेगा, हमने क्या है फैक्ट्री से ट्रक का ट्रक सामान लाया तो रोड पे थोड़ी खड़े हो जाएंगे लेके, एक गोडाउन बनाएंगे और गोडाउन में रखा, मैंने बोला यहाँ से फटाफट सब माल उठा के ले जाओ, लेके जाओ और बेचो इसे, तो वो हो जाएगा कहाँ का? सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का। और फैक्ट्री में तो होता ही है वेयर हाउस, तो मैं कंसीडर कर रहा हूँ फैक्ट्री का है, जैसे कि आपको बताया गया तो मैं फैक्ट्री के हिसाब से कर रहा हूँ, ठीक है। अब इसके आंसर मैंने कहा ना ये यहां भी आ सकता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब स्टॉक, स्टॉक तो था ही नहीं इस सवाल के अंदर, बड़े आसान सा सवाल बन गया। तो अब पहला क्या आएगा सर? प्राइम कॉस्ट। इसके बाद क्या निकलेगा सर?
फैक्ट्री, दो लाइन नहीं आएगा यहाँ, यहाँ भी दो लाइन नहीं आएगा इनफैक्ट, यहाँ आएगा फैक्ट्री और फैक्ट्री के बाद ये आएगा प्रोडक्शन, यहाँ पे कुछ है नहीं। तो हम क्या करेंगे ना, देखो जो चीजें नहीं है उस लाइन को मैं देखो कैसे हटाता जाऊँगा। यहाँ पे क्या आ गया ये, अब यहाँ पे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन और गुड्स ऑफ सोल्ड है ही नहीं, तो हम ये मान के चलेंगे जब ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक है ही नहीं, इसका मतलब सर ये खत्म हो जाएगा। ये चीजें मैं सिखा रहा हूँ, तो इसका मतलब सर जब वो चीजें है ही नहीं तो यहाँ पे डायरेक्टली क्या आ जाएगा सर, सारा माल बिक गया जब क्लोजिंग स्टॉक है ही नहीं, तो ये आ जाएगा cost of goods sold, directly ये आएगा। समझे बात आप? क्योंकि हम प्रोडक्शन लिख रहे थे तो प्रोडक्शन लिखने का मतलब इतना माल बनाया और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का मतलब इतना माल बेचा। अब सीधी सी बात है, बनाया वो सारा ही बेच दिया, तो या तो आप प्रोडक्शन सिर्फ वर्ड इस्तेमाल कर लीजिए या कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड ले जाइए उसको उठा के, आपकी मर्जी है, वो एक स्टेप ऊपर ले जाएँगे आप। इसके बाद हमारा सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन इसके अंदर आ जाएगा। तो बताइए सबसे पहले इसको प्लस करके क्या आ रहा है, पहले वाले का 52, इसको अलग मार्कर से रेड से लिख देते हैं, इसको है 52। अब 52 का साथ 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 जोड़ना है अपने, क्या आ रहा है 11, ये टोटल 11,000 नहीं, आप 52,000 भी जोड़ेंगे ना, हाँ तो ये ऐसे जुड़ेगा। देखो ये जुड़ा ना तो इसको छोड़ना नहीं है, इसको भी लेके चलना है। इसके बाद इसके बाद यहां लिखते हैं 65,000, इसके बाद यहां पे आ जाते हैं, यही आ जाएगा 65,750। अब इसके बाद ये जोड़ लेते हैं 67,100 रुपये, ठीक है। अब सेल प्रॉफिट वगैरह था नहीं तो ये सवाल हमारा यहीं पे हो जाता है खत्म। क्वेश्चन में कहता है calculate the prime cost. Question ने बोला भैया कैलकुलेट करिए, क्या प्राइम कॉस्ट निकालिए। नहीं दिख रहा होगा बच्चों को, मैं थोड़ा नीचे कर दूं। और कहता है फैक्ट्री कॉस्ट निकालिए, निकाल दिया। टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट निकाल दिया, कॉस्ट ऑफ सेल्स निकालिए, वो भी हमने सारी चीजों को स्टेप बाय स्टेप निकाल दिया। अब ना इसका ना आप मान लेते हैं कि इस कुछ खर्चे उठा के मैं यहां पे लिख दूं, तभी तो टोटल यही आएगा। लेकिन यहां पे एग्जामिनर जो चेक करेगा ना आंसर, वो हेडिंग वाइज चेक करेगा कि प्राइम कॉस्ट कितना आया। जैसे जीपी एनपी, अगर आप जीपी एनपी ट्रेडिंग और पीएनएल को अगर बीच में से हटाई दो और नेट प्रॉफिट तो आना ही है, तो सेम यहाँ पे वो हेडिंग वाइज चेक करेगा, क्या प्राइम कॉस्ट आपका इतना सही है, फिर क्या फैक्ट्री कॉस्ट सही है, क्या इसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन या कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड सही आ रहा है, फिर सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन आ रहा है, फिर आपका कॉस्ट ऑफ सेल्स आ रहा है, ये हेडिंग वाइज। लेकिन फिर भी आपके इसके हेडिंग में फर्क आ सकता है, जैसे कि वेयर हाउस, मैंने वेयर हाउस को कहां डाला, फैक्ट्री में। क्या पता एग्जामिनर के आंसर शीट में सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, तो नोट अगर डाल दिया ना, we will be considered as a factory, it can be also possible के आपका सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का हो सकता है। एग्जामिनर खुश, पूरे नंबर देगा आपको। सेम ऐसे कुछ ऐसे खर्चे हैं जो कि आपका कॉन्फ्लिक्ट कर रहा होगा, जैसे डायरेक्टर सैलरी दोनों जगह हो सकता है, जैसे कि आपका मैनेजर का सैलरी सर दोनों जगह मैनेजर हो सकता है, तो मुझे जैसे जहाँ सूटेबल लगा वैसे डाला, आप भी उसी के हिसाब से चलेंगे, ठीक है। किसी को डाउट? सर नहीं, क्वेश्चन करें, क्वेश्चन करें, करते करते याद हो जाएगा। हाँ बिल्कुल, सारे जो टेबल है क्वेश्चन करते करते आपको डेफिनेटली याद हो जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ तक बताइए। तो ये था हमारा एक सवाल, वैसे तो हमें और भी क्वेश्चन करने हैं इसके, लेकिन अभी नहीं। तो आज स्टार्टिंग है तो बस हमने सिंपली क्या करा, कहाँ तक खत्म कर लिया सर, हमने इसको खत्म कर लिया, बेसिक बेसिक चीजें cost sheet के अंदर जो हम कर सकते थे वो सारे पॉइंट को हमने बेसिक बेसिक चीजें को कवर कर लिया है cost sheet के अंदर। किसी को डाउट बताइए।